ईश्वरानुग्रहादेव पुंसा मद्वैत वासना महद भय परित्राणा विप्राणामुपजायते। महान भय से रक्षा करने वाली अद्वैत की वासना मनुष्यों में, विप्रों में ईश्वर के अनुग्रह, कृपा से ही उत्पन्न होती है। इस संसार में मृत्यु का भय ही सबसे बड़ा भय है। बार बार जन्म लेने एवं मरने से मनुष्य मुक्त होना चाहता है, किंतु अद्वैत की उपलब्धि के बिना मुक्ति नहीं होती। अद्वैत का ज्ञान ही सृष्टि का सर्वोच्च ज्ञान है, जिसकी पूर्ण व्याख्या वेदांत ग्रंथों में की गई है। ब्रह्मसूत्र, योग वाशिष्ठ, उपनिषद, अष्टावक्र गीता आदि सभी अद्वैत की बात कहते हैं। अद्वैत का अर्थ है दो नहीं है, जीव और ब्रह्म दो नहीं है, सृष्टि और सृष्टा दो नहीं है, प्रकृति और पुरुष दो नहीं है, बल्कि एक ही ब्रह्म सृष्टि के विभिन्न रूपों में अभिव्यक्त हुआ है। इसीलिए जीव, सृष्टि, प्रकृति आदि उसी एक ब्रह्म के विभिन्न रूप मात्र हैं। इनमें परस्पर एकत्व एवं साम्य है। भिन्नता बाहरी है, भीतर एकत्व है, सब कुछ संयुक्त है। अज्ञानी को भिन्नता दिखाई देती है, जबकि ज्ञानी इनमें एकत्व देखता है। जीवन और ब्रह्म, जगत और ब्रह्म, प्रकृति और ब्रह्म में एकत्व देखना ही ज्ञान है, तथा ज्ञान प्राप्ति के बाद ही मनुष्य इस जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्त होता है। मुक्ति की अन्य कोई विधि नहीं है। शास्त्र वचन भी है, ज्ञान के बिना मुक्ति नहीं होती। यह ज्ञान है जीव एवं ब्रह्म की एकता का ज्ञान। शंकराचार्य कहते हैं, जब तक ब्रह्म और आत्मा की एकता का बोध नहीं होता, तब तक सौ कल्प में भी मुक्ति नहीं हो सकती। इस अद्वैत की अनुभूति ही मनुष्य की मृत्यु रूपी महान भय से रक्षा कर सकती है। अन्य कोई विधि नहीं है, किंतु अद्वैत की वासना अथवा मुक्ति की इच्छा हर मनुष्य में नहीं हो सकती। मनुष्य मन, बुद्धि, अहंकार एवं शरीर में ही जीता है तथा पूर्व जन्मों के संस्कार ही उसका जीवन चलाते हैं, जिससे उसकी वासनाएं भी क्षुद्र एवं सीमित होती हैं। वह रोटी, कपड़ा, मकान, धन, स्त्री, पुत्र, यश, प्रशंसा, सम्मान आदि की ही कामना करता है। ये ही वासनाएं उसे जन्म मरण से भयभीत करती हैं, क्योंकि मृत्यु पर ये सभी उसका साथ नहीं दे सकते। जो व्यक्ति इन क्षुद्र वासनाओं से ग्रस्त है, उसमें कभी अद्वैत की वासना का उदय नहीं हो सकता, न कभी उसे जीव एवं ब्रह्म की एकता का ही अनुभव हो सकता है। यह अनुभव ईश्वर की कृपा से कुछ ही व्यक्तियों को प्राप्त होता है, जिससे वे जीवन मुक्त होकर विचरते हैं।
ईश्वर के इस अनुग्रह को प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को सर्वप्रथम अपनी पात्रता सिद्ध करनी पड़ती है। अपात्र पर ईश्वर कृपा नहीं बरसती, अथवा यूं कहना चाहिए कि ईश्वर की कृपा तो सब पर समान रूप से बरस ही रही है, किंतु अपात्र उसे ग्रहण नहीं कर पा रहा है, इसलिए वह खाली रह जाता है तथा पात्रता वाला व्यक्ति उसका लाभ उठा लेता है। भगवान दत्तात्रेय कहते हैं कि यह पात्रता विप्र होने से ही आती है।
शास्त्रों में कहा गया है, जन्मना जायते शूद्र संस्काराद विप्र का अर्थ है वेदाभ्यासी।
द्विज उच्यते। वेदाभ्यासाद भवेद विप्रो ब्रह्म जानाति ब्राह्मणः। अतः जो वेदाभ्यासी है, वेदों के मर्म को समझ गया है, उसी की ब्रह्म प्राप्ति की वासना होती है। यही उसकी पात्रता है जिसे प्राप्त करने वाला ही विप्र कहलाता है। ऐसे विप्रों को ही ईश्वर का अनुग्रह प्राप्त होता है, जिससे वह मृत्यु के भय से मुक्त होकर अद्वैत का अनुभव कर परमानंद में स्थित होता है। इस सूत्र में दत्तात्रेय जी ने अद्वैत की वासना अर्थात ब्रह्मज्ञान की इच्छा होने के लिए स्वयं की पात्रता एवं भगवत कृपा दोनों को ही महत्वपूर्ण मानकर इन पर बल दिया है। शंकराचार्य ने भी कहा है, जीवों में प्रथम तो नरजन्म ही दुर्लभ है, उसमें भी पुरुषत्व और उसमें भी ब्राह्मणत्व का मिलना कठिन है। ब्राह्मण होने से भी वैदिक धर्म का अनुयायी होना और उसमें भी विद्वता का होना कठिन है। आत्मा और अनात्मा का विवेक, सम्यक अनुभव, ब्रह्मात्म भाव में स्थिति और मुक्ति, ये तो करोड़ों जन्मों में किए गए शुभ कर्मों के परिपाक के बिना प्राप्त हो ही नहीं सकती। भगवत कृपा ही जिनकी प्राप्ति का कारण है। येनेदं प्रीतम सर्वमात्मनैवात्मनात्मनि निराकारम कथम वंदे ह्याभिन्नम शिवमव्यम। यह दृश्यमान संपूर्ण जगत जिस आत्मा द्वारा आत्मा से आत्मा में ही पूर्ण हो रहा है, उस निराकार ब्रह्म का मैं किस प्रकार वंदन करूं? क्योंकि वह जीव से अभिन्न है, कल्याण स्वरूप है तथा अव्यय है। अज्ञानी, जिसे आत्मज्ञान नहीं हुआ है, को जीव तथा ब्रह्म में भिन्नता ज्ञात होती है। वह ईश्वर को जीवात्मा से भिन्न मानकर उसकी उपासना, वंदना, प्रार्थना, पूजा करता है तथा उसे प्रसन्न करके उससे इच्छित फल प्राप्ति की कामना करता है। किंतु जिसे यह ज्ञान हो गया है कि जीव और ब्रह्म एक ही चेतन सत्ता के दो रूप मात्र हैं, जो अभिन्न है, इनमें किसी प्रकार की भिन्नता है ही नहीं। आत्मा स्वयं परमात्मा स्वरूप ही है। यह संपूर्ण जगत जो मनुष्य को दिखाई दे रहा है, वह उस ब्रह्म से भिन्न नहीं, बल्कि ब्रह्म से ही पूर्ण है, सारा ब्रह्म ही है। फिर कौन किसकी वंदना करे? वंदना तब की जाती है जब अज्ञान की अवस्था में मनुष्य अपने को उस ब्रह्म से भिन्न समझता है।
दत्तात्रेय जी को ज्ञान प्राप्त हुआ। उन्होंने अनुभव किया कि यह संपूर्ण जगत ब्रह्म ही है, जो उसका स्थूल रूप है, जिसमें वह ब्रह्म ही सर्वव्याप्त है, फिर कौन किसकी वंदना करे। फिर ब्रह्म और जीव में कोई भेद ही नहीं है, तथा वह निराकार है, स्वयं शिवरूप, कल्याण स्वरूप है, तथा अव्यय, नाश रहित है। यह आत्मा भी इसी गुण वाली है, फिर किसकी वंदना की जाए। इस अद्वैत की अनुभूति के बाद वंदना, उपासना, प्रार्थना आदि का कोई प्रयोजन नहीं रहता। यही पूर्ण ज्ञान है जिसके बाद जानने को कुछ भी शेष नहीं रहता। सभी प्रकार की साधनाएं ज्ञान प्राप्ति के लिए ही की जाती हैं। पंचभूतात्मकम विश्वम मरिच जल सन्निभम कस्याप्यहो नमस्कुर्यामहमेको निरंजनः। यह विश्व पांच भूतों का समुदाय है, जो मृग तृष्णा के जल के समान मिथ्या भी है। मैं एक ही निरंजन, निर्दोष हूं, फिर मैं किसको नमस्कार करूं? दत्तात्रेय जी को आत्मबोध हुआ, जिससे उन्होंने जाना कि आत्मा और ब्रह्म एक ही है। ब्रह्म की ही भांति आत्मा भी निर्दोष ही है, उसमें किसी प्रकार का मल अथवा विकार है ही नहीं। वह पूर्ण है तथा यह संपूर्ण विश्व पांच भूतों, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश का समुदाय मात्र है, जो वास्तविक नहीं है, बल्कि मृग तृष्णा के जल के समान मिथ्या है, जिससे किसी की प्यास बुझती नहीं। लोग हैं जो इन सांसारिक वस्तुओं के भोग में अपना सारा जीवन व्यतीत कर देते हैं, किंतु न इनसे उन्हें शांति मिलती है, न आनंद। इसलिए यह मिथ्या है। एक ब्रह्म ही सत्य है, जिसके ज्ञान से मनुष्य को परमानंद की अनुभूति होती है तथा वह जीवन मरण के चक्र से सदा के लिए मुक्त हो जाता है। दत्तात्रेय जी को यह ज्ञान प्राप्त हुआ जिससे उनका इस जगत के प्रति जो भ्रम था वह नष्ट हो गया कि संसार उन्हें सुख दे सकता है। वे कहते हैं कि मैं स्वयं ब्रह्म स्वरूप ही हूं, जिससे निर्दोष हूं। अब मैं किसको नमस्कार करूं? यह संसार अज्ञानी को ही सत्य प्रतीत होता है तथा मृगतृष्णा के जल की भांति इसमें सुख ढूंढता है, किंतु मिलता नहीं, वह अंत में अपने प्राण ही गंवा देता है। इसीलिए यह मिथ्या है। आत्मैव केवलम सर्वं भेदाभेदो न विद्यते, अस्ति नास्ति कथम ब्रूयाम विस्मयः प्रतिभाति में। यह आत्मा ही सर्वरूप है तथा केवल है, जिसमें भेद और अभेद विद्यमान नहीं है। इसे मैं है अथवा नहीं है किस प्रकार कहूं? मुझे यह आश्चर्य रूप प्रतीत होता है। दत्तात्रेय जी यहां आत्मस्वरूप का वर्णन करते हुए कह रहे हैं कि यह आत्मा ब्रह्म स्वरूप ही है, जो सर्वरूप है। यह संपूर्ण सृष्टि इसका फैलाव मात्र है, इसी की अभिव्यक्ति है।
संपूर्ण सृष्टि में एक ही आत्मा व्याप्त है, इसलिए यह सृष्टि केवल आत्मा ही है, जिसमें अन्य कोई विजातीय तत्व है ही नहीं। इसीलिए इसमें कोई भेद ही नहीं है। भेद होने पर ही अभेद सिद्ध करने के प्रमाण देने पड़ते हैं। किंतु जब मैंने प्रत्यक्ष देख लिया कि यह आत्मा ही सर्वरूप है, तो फिर इसे अभेद सिद्ध करने की आवश्यकता ही नहीं है। शास्त्र आस्ति नास्ति की बातें कहते हैं। कोई कहता है आत्मा है, कोई कहता है आत्मा नहीं है, कोई कहता है आत्मा ईश्वर से भिन्न है, कोई कहता है यह अभिन्न है। भिन्न प्रतीत होने पर ही उसे अभिन्न कहा जाता है, जैसे शरीर के भिन्न भिन्न अंगों को शरीर से अभिन्न कहा जाता है, क्योंकि वे भिन्न भिन्न प्रतीत होते हैं। किंतु यह आत्मा सृष्टि के विभिन्न अवयवों का जोड़ मात्र नहीं है, जिससे इसे अभिन्न कहा जाए। यह एक ही है जिससे इसे है अथवा नहीं है, ऐसा नहीं कहा जा सकता। यह आश्चर्य रूप प्रतीत होता है। एक ही होने से इसमें अन्य की कल्पना ही नहीं की जा सकती। वेदांत सार सर्वस्वम ज्ञान विज्ञानमेव च अहमात्मा निराकार सर्वव्यापी स्वभावतः। वेदांत का सार ही हमारा सर्वस्व है और वही ज्ञान एवं विज्ञान है। मैं आत्मा हूं, निराकार हूं तथा स्वभाव से ही सर्वव्यापी हूं। वेदांत इस सृष्टि का सर्वोच्च ज्ञान है जिसका सार अद्वैत है। इस संपूर्ण दृश्य जगत के दो रूप दिखाई देते हैं, एक है जड़ पदार्थ तथा दूसरा चेतन जगत, जिसमें सभी जीवधारी एवं मनुष्य आते हैं। तीसरा रूप ईश्वर है जिसने सृष्टि बनाई, उस पर मनुष्य को पैदा किया तथा वही ईश्वर अपने आदेशों से इसका संचालन कर रहा है। बिना उसकी इच्छा एवं आज्ञा के एक पत्ता भी नहीं हिलता। इस प्रकार इस सृष्टि के तीन रूप हो जाते हैं। प्रकृति, जो जड़ है, जीव, जो जड़ एवं चेतन का संयुक्त रूप है, तथा ईश्वर, जो केवल चेतन स्वरूप है। इन तीनों के सह संबंधों को लेकर संसार ने विभिन्न धर्मों को जन्म दिया। मनुष्य की कल्पना की उड़ान जहां तक जा सकी, उसके अनुसार ही इनकी भिन्न भिन्न व्याख्याएं दी। किसी ने ईश्वर को सर्वेसर्वा मानकर उसके स्वर्ग में बिठा दिया, उसे एक सम्राट का रूप दे दिया। किसी ने उसे न्यायाधीश मानकर दंड एवं पुरस्कार देने वाला बता दिया। किसी ने उसे मालिक एवं मनुष्य को गुलाम कह दिया। किसी ने ईश्वर के अस्तित्व से ही इनकार कर दिया एवं कह दिया कि इस प्रकार की कोई सत्ता है ही नहीं। यह मनुष्य की कल्पना मात्र है। इन सब मान्यताओं से ऊपर वेदांत ने अद्वैत को प्रतिष्ठा दी, जो सभी धर्मों एवं मान्यताओं का सार है।
इससे ऊंचा कोई भी ज्ञान दुनिया में नहीं है। वेदांत के अनुसार यह संपूर्ण जड़ चेतनात्मक जगत उस एक ही परम तत्व ब्रह्म की अभिव्यक्ति है, उसी का प्रसार एवं फैलाव है। इसलिए यह संपूर्ण सृष्टि ब्रह्म ही है, उससे किसी प्रकार भिन्न नहीं है। जैसे स्वर्ण से आभूषण एवं मिट्टी से घड़ा भिन्न नहीं है, उसी प्रकार यह जगत ब्रह्म से भिन्न नहीं है। भिन्नता की प्रतीति अज्ञान के कारण ही होती है। ज्ञान प्राप्ति पर इनमें एकत्व दिखाई देता है। यह एक ही ब्रह्म सृष्टि के विभिन्न रूपों में कैसे अभिव्यक्त होता है, यह जानना इसका विज्ञान पक्ष है तथा उस ब्रह्म का अनुभव करना, उसे जानना इसका ज्ञान पक्ष है। इस प्रकार इस संपूर्ण ज्ञान के ज्ञान एवं विज्ञान नाम से दो प्रकार हो जाते हैं। वेदांत इन दोनों की समुचित व्याख्या करता है, जिससे संपूर्ण सृष्टि का रहस्य ज्ञात हो सकता है। इस सूत्र में दत्तात्रेय कहते हैं कि इस सृष्टि का पूर्ण ज्ञान वेदांत है, जिसका सार अद्वैत है। वही मेरा सर्वस्व है। मैं इसके अतिरिक्त अन्य किसी को मान्यता नहीं देता। ज्ञान एवं विज्ञान का जो स्वरूप वेदांत ने बताया है, उसके सिवाय अन्य कोई भी ज्ञान नहीं है। वही पूर्ण ज्ञान है। इसके अनुसार मैं स्वयं शरीर, मन, बुद्धि आदि नहीं, बल्कि पूर्ण चेतन आत्मा हूं। आत्मा एवं परमात्मा ब्रह्म में चूंकि कोई भेद नहीं है, इसलिए मैं निराकार भी हूं तथा ब्रह्म की ही भांति सर्वव्यापी भी हूं। सर्वव्यापकता आत्मा का स्वभाव है। उसे किसी देश, काल, शरीर आदि से आबद्ध नहीं किया जा सकता। ब्रह्म की भांति आत्मा भी असीम है। यो वै सर्वात्मको देवो निष्फलो गगनोपयः स्वभाव निर्मल शुद्ध स एवाहम न संशय। जो सर्वस्वरूप देव ब्रह्म है, वह अवयव रहित आकाश के सदृश स्वभाव से निर्मल एवं शुद्ध है। वही मैं हूं, इसमें संशय नहीं है। दत्तात्रेय को ब्रह्मानुभूति हुई, जिससे उन्होंने जाना कि वह ब्रह्म की सृष्टि का सब कुछ है। सृष्टि के विभिन्न स्वरूप उसी एक की अभिव्यक्ति मात्र है, इसलिए वह ब्रह्म से किसी प्रकार भिन्न नहीं है। उसी के भिन्न स्वरूप मात्र हैं। वही एक अनेक रूपों में अभिव्यक्त हुआ है। जिस प्रकार अनेक प्रकार के आभूषणों में एक ही स्वर्ण तत्व है, जिस प्रकार विभिन्न प्रकार के बर्तनों में एक ही मिट्टी है, उसी प्रकार सृष्टि के विभिन्न स्वरूपों में एक ही ब्रह्म है, किंतु वह स्वयं अवयव रहित है, उसका स्वयं का कोई रूप नहीं है। वह आकाश की भांति सर्वत्र व्याप्त है, कोई भी ऐसा स्थान एवं काल नहीं जहां वह न हो। वह स्वभाव से ही निर्मल है, उसमें किसी प्रकार की विकृति नहीं है, वह शुद्ध है, अशुद्धि उसमें है ही नहीं। जो सबको पवित्र एवं शुद्ध करने वाला है, उसमें अशुद्धि कैसे रह सकती है? दत्तात्रेय कहते हैं कि मुझे इसका ज्ञान हो गया कि मैं आत्मस्वरूप हूं, इसलिए ब्रह्म ही हूं। इसलिए मैं भी अवयव रहित, आकाशवत, निर्मल एवं शुद्ध हूं। इसमें कोई संशय नहीं है।
आत्मज्ञान से पूर्व ही मैं अपने को अज्ञानी, अशुद्ध, पापी, हीन मानता रहा था। मेरी यह भ्रांति अब मिट गई है एवं मैं आत्मा में ही स्थित हूं। अहमेवाव्ययोऽनन्तः शुद्ध विज्ञान विग्रह सुखम दुखम न जानामि कथम कस्यपि वर्तते। मैं निश्चय ही नाश रहित अनंत एवं शुद्ध विज्ञान स्वरूप हूं। मैं सुख दुख को नहीं जानता हूं कि ये किसको किस प्रकार होते हैं। मनुष्य का शरीर एक यंत्र के समान है जिसमें शरीर, मन, बुद्धि एवं चेतना है, जिनके भिन्न भिन्न धर्म हैं। सुख दुख की अनुभूति मन का धर्म है। मन में इच्छाएं हैं, कामनाएं हैं, वासनाएं हैं, जिनकी पूर्ति होने पर सुख का अनुभव होता है तथा पूर्ति न होने पर उसे दुख होता है। आत्मा केवल एक शक्ति है जो शरीर, मन, बुद्धि आदि का संचालन मात्र करता है। सुख दुख की अनुभूति आत्मा को नहीं होती। ज्ञान प्राप्ति के बाद ज्ञानी अपनी आत्मा में ही स्थित हो जाता है। वह आत्मा को ही अपना स्वरूप समझता है, इसलिए शरीर एवं मन के अनुभवों को वह अपना अनुभव नहीं मानता। आत्मा केवल चैतन्य है, साक्षी है, दृष्टा मात्र है, इसलिए आत्मज्ञानी भी दृष्टा मात्र होता है। आत्मा नाश रहित, अनंत एवं शुद्ध विज्ञान स्वरूप है, इसलिए दत्तात्रेय कहते हैं कि मैं शरीर एवं मन नहीं हूं, बल्कि आत्मस्वरूप होने से मैं नाश रहित, अनंत एवं शुद्ध विज्ञान स्वरूप हूं। इसी कारण ये सुख दुख मन के धर्म होने से मेरे धर्म नहीं है। जो मन में जीता है उसी को इनकी अनुभूति होती है, मुझे नहीं होती। न मानसम कर्म शुभाशुभम में, न कायिकम कर्म शुभाशुभम में, न वाचिकम कर्म शुभाशुभम में, ज्ञानामृतम शुद्धम मतीन्द्रियोहम। मन के द्वारा किए गए शुभ व अशुभ कर्म मेरे नहीं हैं, न शरीर द्वारा किए गए शुभाशुभ कर्म मेरे हैं, वाणी द्वारा किए गए शुभाशुभ कर्म भी मेरे नहीं हैं। मैं शुद्ध, ज्ञानामृत एवं इंद्रियों का अविषय हूं। कर्म का आधार मन है। मन में पूर्व जन्म के संस्कारों के कारण अथवा वातावरण के प्रभाव से कामनाएं, वासनाएं, इच्छाएं आदि उत्पन्न होती हैं, जिससे मन में शुभ एवं अशुभ चिंतन ही मानसिक कर्म है। यही चिंतन जब वाणी द्वारा प्रकट होते हैं तो इसे वाचिक कर्म कहते हैं। ये भी शुभ अथवा अशुभ होते हैं। इनके बाद इन विचारों की ही अभिव्यक्ति शारीरिक कर्मों के रूप में होती है। जैसा मन का शुभाशुभ चिंतन होता है, उसी के अनुसार शरीर द्वारा शुभाशुभ कर्म होते हैं। अज्ञानी के सभी कर्म स्वयं की मानसिक कल्पना के आधार पर ही होते हैं, जिससे वह कर्म फलों का भोक्ता भी होता है, किंतु ज्ञान प्राप्ति के बाद योगी आत्मा में स्थित हो जाता है। वह शरीर और मन को अपना स्वरूप न मानकर आत्मा को ही अपना स्वरूप मानता है, जिससे वह इन कर्म फलों का भोक्ता नहीं होता।
आत्मा चेतन स्वरूप है जो केवल साक्षी एवं दृष्टा मात्र है। वह कर्मों में लिप्त नहीं होता, न कर्म ही उससे लिप्त होते हैं। वह ज्ञान रूपी अमृत के समान एवं शुद्ध है। वह मानसिक विकृतियों से दूषित नहीं होता तथा इंद्रियों द्वारा किए गए कर्म उसके कर्म नहीं होते, जिससे उसे कर्म फलों का भोग नहीं करना पड़ता। दत्तात्रेय जी ज्ञान को उपलब्ध हो गए, इसलिए वे कहते हैं कि मैं शरीर, मन एवं वाणी से भिन्न शुद्ध आत्मस्वरूप होने से न मैं कर्मों का करता हूं, न भोक्ता। अर्थ यह है कि ज्ञानी सभी प्रकार के कर्म बंधन से मुक्त हो जाता है। अज्ञानी को ही कर्म फल भोगने पड़ते हैं। मनोवय गगनाकारम, मनोवय सर्वतोमुखम, मनोतीतम मनः सर्वम न मनः परमार्थतः। निश्चय ही यह मन गगन के आकार वाला है तथा इसके सभी ओर मुख हैं। मन से पार कुछ भी नहीं है, मन ही सब कुछ है, किंतु यह मन भी परमार्थ से सत्य नहीं है। इस सूत्र में दत्तात्रेय मन की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि यह मन आकाश के समान सर्वत्र व्यापक एवं विशाल है, जिसके सभी ओर मुख हैं। संसार का कोई भी कार्य मन की कल्पना के बिना नहीं होता। सभी प्रकार की अच्छी बुरी, शुभ अशुभ योजनाएं मन द्वारा ही निर्मित होती हैं। स्वर्ग एवं नरक जाने की योजना मन द्वारा ही निर्मित होती है। वह चोरी, हत्याएं, अनाचार की भी योजनाएं बनाता है तो संसार में श्रेष्ठ कर्मों की योजनाएं भी वही बनाता है। मुक्ति की योजना भी सर्वप्रथम मन में ही बनती है। दुनिया की कोई भी तथा किसी भी प्रकार की योजना हो, उसका सर्वप्रथम निर्माण मन में ही होता है। मन सर्वतोमुखी है। वह सभी प्रकार की योजनाएं बना सकता है। मन के कारण ही ब्रह्मा ने सृष्टि की रचना की योजना तैयार की। इसलिए संपूर्ण सृष्टि का आधार मन ही है। मन ही सब कुछ है। यही संपूर्ण सृष्टि है, इससे पार कुछ भी नहीं है। किंतु दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मन का इतना विस्तार होते हुए भी परमार्थ रूप से वह सत्य नहीं है। उसकी अपनी कोई स्वतंत्र सत्ता नहीं है। ये जड़ है जो उस चेतन तत्व आत्मा की शक्ति से संचालित है। अहंकार के कारण वासना पूर्ति हेतु इसका निर्माण हुआ है तथा इसका नाश भी संभव है। आत्मा ही एकमात्र सत्य वस्तु है जिसका कभी नाश नहीं होता। वही परमार्थ में सत्य है, अन्य सभी मिथ्या हैं। मनोनाश से ही योगी आत्मज्ञान को उपलब्ध होकर जीवन मुक्त होता है, इसलिए जिसका नाश हो सकता है उसे परमार्थ में सत्य नहीं कहा जा सकता। एकमात्र आत्मा ही सत्य है। अहमेकमिदं व्योमातीतं निरंतरम सर्वं पश्यामि कथमाश्मानं प्रत्यक्षं वा तिरोहितम। अनुवाद, मैं आत्मा को प्रत्यक्ष अथवा तिरोहित किस प्रकार देखें, क्योंकि मैं आत्मा स्वरूप होने से एक ही तथा यही सर्वरूप हूं तथा आकाश से भी परे निरंतर हूं। आत्मा को प्रत्यक्ष अथवा परोक्ष किसी भी प्रकार देखा नहीं जा सकता, क्योंकि सभी कुछ उसी से देखा जाता है।
आत्मा ही एकमात्र चेतन तत्व है जिससे सभी वस्तुएं देखी जाती हैं। आत्मा के अलावा अन्य सभी जड़ पदार्थ हैं, प्रकृति है। जड़ पदार्थ चेतन को कैसे देख सकता है? ये शरीर, इंद्रियां, मन, बुद्धि आदि सभी जड़ प्रकृति से निर्मित हैं, जो आत्मा रूपी चेतना शक्ति से ही सक्रिय हैं। इसलिए देखने वाला आत्मा ही है, जो एक ही है तथा वही सब कुछ है। यह आत्मा आकाश से भी पार अति सूक्ष्म है, इससे भी विशाल है तथा निरंतर है, जो सभी कालों एवं स्थान में विद्यमान है। इससे भिन्न कुछ है ही नहीं, इसलिए इसे किसी भी प्रकार देखा नहीं जा सकता। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं आत्मा रूप होने से यह अनुभव कर रहा हूं कि मैं एक ही आत्मा हूं तथा मैं ही सब कुछ हूं, मेरे सिवा दूसरा कोई है ही नहीं। फिर कौन किसको देखे? देखने वाला दूसरा कोई नहीं है। त्वमेव मेकम हि कथम न बुध्यसे समम हि सर्वेषु विमृष्टमव्ययम् सदोदितोसि त्वमखंडितः प्रभो दिवाचनक्तम च कथम हि मन्यसे। हे प्रभो, तू क्यों नहीं जानता कि तू एक ही है, सभी में समान है, नाश रहित है, ऐसा विचार किया गया है। तू सदा ही प्रकाशमान है तथा अखंड है, भेद रहित है। फिर तू दिन और रात्रि को किस प्रकार मानता है? दत्तात्रेय जी यहां अपने शिष्य को उपदेश करते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार मैंने माना है कि मैं शरीर, मन, बुद्धि आदि नहीं बल्कि आत्मा ही हूं तथा एक ही हूं, जो सभी में समान रूप से विद्यमान है तथा नाशरहित है, इसे तू क्यों नहीं जानता? यह आत्मा स्वयं एवं सदा ही प्रकाशमान है, सभी इसी के प्रकाश से प्रकाशित हो रहे हैं। ये अखंड है जिसे खंड खंड में विभाजित नहीं किया जा सकता, इसमें भेद ही नहीं है। सृष्टि के समस्त रूप इसी के हैं। भेदों की कल्पना मन का ही धर्म है, आत्मा में कोई भेद नहीं है। दिन और रात्रि, सुख और दुख, जय और पराजय, हानि लाभ आदि सभी द्वंद्वों की अनुभूति मन के कारण होती है। आत्मज्ञान को उपलब्ध हुआ ज्ञानी इनमें भेद नहीं करता, फिर तू किस प्रकार इनमें भेद करता है? इसका भाव यह है कि ज्ञान प्राप्ति के बाद व्यक्ति द्वंद्वातीत हो जाता है। वह सभी को आत्मरूप ही देखता है, जिससे उसकी भेद दृष्टि समाप्त हो जाती है। आत्मानं सततम विद्धि सर्वत्रैकम निरंतरम। अहम ध्याता परम ध्येयम अखंडम खंड्यते कथम। आत्मा को तुम सदा सर्वत्र एक एवं अविचल जानो, फिर मैं ध्याता ध्यान करने वाला हूं तथा आत्मा ध्येय जिसका ध्यान किया जाता है का भेद किस प्रकार करते हो? जो अखंड है उसका खंडन कैसे करते हो? इस सूत्र में दत्तात्रेय जी अपने शिष्य को उपदेश करते हुए कहते हैं कि यह आत्मा एक ही है जो सर्वत्र व्याप्त है, सभी आकार उसी के हैं तथा वह नित्य है।
ध्यान करने वाला स्वयं को आत्मा से भिन्न समझता है, इसलिए वह आत्मा का ध्यान करता है, किंतु आत्मज्ञान को उपलब्ध व्यक्ति आत्मा से भिन्न किसी के अस्तित्व को स्वीकार ही नहीं करता, इसलिए उसके लिए ध्यान का कोई प्रयोजन ही नहीं रहता। जब सर्वत्र एक आत्मा ही है तो फिर कौन किसका ध्यान करे? ध्यानी में ध्याता एवं ध्येय का भेद ही समाप्त हो जाता है। वह सर्वत्र आत्मा ही देखता है। न जातो न मृतोऽसि त्वं न ते देह कदाचन, सर्वं ब्रह्मेति विख्यातं ब्रवीति बहुधा श्रुति। न तो तेरा कभी जन्म हुआ है, न कभी मरता ही है, न कभी तेरा शरीर ही है। यह सब ब्रह्म ही है, ऐसा प्रसिद्ध है तथा अनेक श्रुतियां ऐसा ही कहती हैं। आत्मबोध हो जाने पर ध्यानी इस शरीर एवं मन को अपना स्वरूप न मानकर आत्मा को ही निज का स्वरूप मानता है, जो न कभी जन्मता है न मरता है। उसका अपना कोई शरीर नहीं है, क्योंकि वह निराकार है जो सर्वव्याप्त है। यह आत्मा स्वयं ब्रह्म ही है। जन्म एवं मृत्यु केवल शरीर की होती है, आत्मा की नहीं। यह जगत प्रसिद्ध है तथा सभी श्रुतियां ऐसा ही कहती हैं। दत्तात्रेय जी अपने शिष्य को इसी का उपदेश कर रहे हैं कि तू अपने को शरीर नहीं बल्कि आत्मा जान, जो स्वयं ब्रह्म ही है। गीता में भी यही कहा गया है, यह आत्मा किसी काल में भी न तो जन्मता है और न मरता ही है, क्योंकि यह अजन्मा, नित्य, सनातन और पुरातन है। शरीर के मारे जाने पर भी यह नहीं मारा जाता। स्बाह्याभ्यंतरोऽसि त्वं शिवः सर्वत्र सर्वदा इतस्ततः कथम भ्रांत प्रधावसि पिशाचवत्। अनुवाद। जो आत्मा ब्रह्म बाहर और भीतर सर्वत्र एवं सदा से ही विद्यमान है तथा कल्याण रूप है, वह तू ही है। फिर तू भ्रांत होकर इधर उधर पिशाच की तरह क्यों दौड़ता फिरता है? श्रुतियों में जिस ब्रह्म का वर्णन किया गया है, जो बाहर और भीतर सर्वत्र व्याप्त है, सृष्टि का कोई भी पदार्थ उससे भिन्न नहीं है। वह सदा से ही विद्यमान है तथा सदा ही रहेगा। वह न कभी खोया है जिसे ढूंढना पड़े। तू स्वयं शरीर नहीं बल्कि वही चेतन आत्मा है जो ब्रह्म ही है। श्रुति वचन है, अयम आत्मा ब्रह्म, यह आत्मा ब्रह्म ही है। तुझे यह भ्रांति हो गई है कि वह कहीं अन्यत्र है, आसमान में बैठा है, स्वर्ग में बैठा है, मंदिर, मस्जिद व गुरुद्वारे में है, किसी गुरु के पास है जो तुझे अनुनय विनय करने एवं पांव छूने से दे देगा। वह कहीं जंगल में है अथवा पर्वत गुफाओं में है जहां जाने से मिल जाएगा, तीर्थों में जाने से मिल जाएगा, गंगा स्नान करने से मिल जाएगा, हज यात्रा करने से मिल जाएगा आदि।
इसी भ्रांति के कारण तू पिशाच की तरह इधर उधर दौड़ता फिरता है, जो तेरी मूढ़ता ही है। यह कहीं छिपा भी नहीं है, प्रत्यक्ष है जो सर्वत्र दिखाई दे रहा है। किंतु मेरी आंखों पर जो माया का पर्दा पड़ा है, जिससे वह दिखाई नहीं दे रहा है, इस पर्दे को हटा, जिससे यह संपूर्ण सृष्टि ही तुझे ब्रह्ममय ज्ञात होने लगेगी। विचार करके इसे जान ले तो तेरा सारा भ्रम दूर हो जाएगा, कहीं भटकना नहीं पड़ेगा। दत्तात्रेय जी ने इस सूत्र में अपने शिष्य को ज्ञान प्राप्ति का रहस्य प्रकट कर दिया। संयोगश्च विभागश्च वर्तते न च तेन्मे, न त्वं न हम जगतमेदं सर्वमात्मैव केवलम। तेरे में और मेरे में कोई संयोग और विभाग नहीं है। न तू है, न मैं हूं और न यह जगत ही है, बल्कि यह सब केवल आत्मा ही है। दत्तात्रेय जी अपने शिष्य को आत्मज्ञान का उपदेश देते हुए कहते हैं कि संयोग दो अथवा अधिक वस्तुओं का होता है तथा उन्हीं का विभाजन किया जा सकता है, किंतु जब एक ही है तो उसका किससे संयोग हो तथा उसका विभाग भी संभव नहीं है। जो व्यक्ति जड़ और चेतन, प्रकृति और पुरुष, जीव और ब्रह्म, आत्मा एवं परमात्मा, शरीर और आत्मा, सृष्टि और सृष्टा आदि में भेद करते हैं तथा भिन्न भिन्न मानते हैं, वे ज्ञानी नहीं हैं। ज्ञान प्राप्ति के बाद ये सभी भेद मिटकर ज्ञानी को संपूर्ण जगत ब्रह्म स्वरूप ही ज्ञात होने लगता है। दत्तात्रेय जी इसी की अभिव्यक्ति कर रहे हैं कि तू, मैं और यह जगत नाम की कोई भिन्न वस्तुएं नहीं हैं, बल्कि सब केवल आत्मा ब्रह्म ही है। अज्ञानियों को, जिन्हें आत्मा का ज्ञान नहीं, उन्हीं को ये सब भिन्न भिन्न ज्ञात होते हैं। ज्ञानी स्वर्ण को देखता है जो सभी आभूषणों में समान रूप से है, जबकि अज्ञानी आभूषणों को ही देखता है जो भिन्न भिन्न है। सब में एक ही स्वर्ण को देखना ही ज्ञान दृष्टि है। ब्रह्म के सिवा अन्य कोई तत्व सृष्टि में है ही नहीं, फिर उसका संयोग किससे होगा? वह शुद्ध चैतन्य स्वरूप ही समस्त सृष्टि है, इसलिए इसमें न किसी का संयोग है न विभाग। शब्दादि पंचकस्यास्य नैवासि त्वं न ते पुनः त्वमेव परमं तत्त्वमतः किं परितप्यसे। फिर ये शब्दादि पंचक, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, न तो तुम हो न ये तुम्हारे हैं। तुम एक ही परम तत्व ब्रह्म हो, इसलिए क्यों संतप्त होते हो? दत्तात्रेय जी कहते हैं कि शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध रूपी पंचक पांचों ज्ञानेंद्रियों के विषय हैं जिनका वे भोग करती हैं। इन भोगों से ही उन्हें आनंद प्राप्त होता है तथा न मिलने पर वे संतप्त होती हैं। किंतु तुम शरीर एवं इंद्रियां मात्र नहीं हो, बल्कि उसके भीतर का चेतन तत्व ब्रह्म हो, जिसका इन विषय भोगों से कोई संबंध ही नहीं है। ये इंद्रियां और विषय भोग तुम्हारे नहीं है, न तुम्हें संतुष्ट ही कर सकते हैं। फिर अकारण ही तुम क्यों संतप्त होते हो?
जन्म मृत्युर्नते चित्तम बंध मोक्षो शुभाशुभौ कथम रोदिशिरे वत्स नाम रूपम न तेन में। जन्म और मृत्यु, बंधन और मोक्ष तथा शुभ अशुभ सब मन के धर्म हैं, तेरे नहीं हैं। ये नाम और रूप भी न तेरे हैं न मेरे। फिर हे वत्स, तू क्यों रुदन करता है? दत्तात्रेय जी फिर अपने शिष्य को संबोधित करके कहते हैं कि मन में वासनाएं हैं, जिनकी पूर्ति के लिए ही वह बार बार जन्म लेता है, वह मरता है। यह मन जब तक वासना युक्त रहता है तब तक यह बंधन का कारण बनता है तथा वासना से मुक्त होने पर यही मोक्ष का कारण बन जाता है। शुभ एवं अशुभ कर्म भी मन की ही वासना के कारण होते हैं, इसलिए ये सब मन के ही धर्म हैं। यहां तक कि मन के कारण ही मुझे भिन्न भिन्न नाम रूपों की प्रतीति होती है, किंतु तू मन नहीं बल्कि चैतन्य आत्मा है, जिसका इन धर्मों से कोई संबंध ही नहीं है। फिर तू क्यों रुदन करता है? अर्थात दूसरों के कारण तू क्यों दुखी होता है? अहो चित्त कठम भ्रांतः प्रधावसि पिशाचवत् अभिन्नम पश्य चात्मानं रागत्यागात् सुखी भव। खेद है कि यह चित्त किस प्रकार भ्रांत होकर पिशाच की भांति दौड़ता फिरता है। तू अपनी आत्मा को अभिन्न देख तथा राग का त्याग करके सुखी हो जा। दत्तात्रेय फिर शिष्य को उपदेश करते हुए कहते हैं कि मन का धर्म राग है, जिसके वशीभूत होकर अपनी वासना पूर्ति हेतु पिशाच की भांति दौड़ता फिरता है, किंतु वासना की पूर्ति कभी होती नहीं, इसे यह नहीं जानता। ये भोगों में ही सुख मानता है, यही इसकी भ्रांति है। इसलिए हे शिष्य, तू अपने को आत्मा से अभिन्न देखकर मन के द्वारा उत्पन्न राग का त्याग करके सुखी हो जा। तू मन नहीं बल्कि आत्मा है जिसमें कोई वासना नहीं है। उसी को अपना स्वरूप समझने से तुम सुखी हो सकते हो। राग ही दुखों का कारण है। त्वमेव तत्वम हि विकारवर्जितम निष्कंपमेकम हि विमोक्ष विग्रहम। न ते च रागो ह्यथवा विरागः कथम हि संतप्यसि काम कामतः। तू निश्चय ही आत्म तत्व है जो विकार रहित है, निष्काम है, एक ही है तथा मोक्ष स्वरूप है। ये राग और विराग भी तेरे नहीं हैं, फिर कामों की कामना से क्यों संतप्त है? दत्तात्रेय जी शिष्य को आगे कहते हैं कि काम की कामना करना ही सभी दुखों का कारण है, जो मन का ही धर्म है। किंतु तू मन नहीं बल्कि चेतन आत्मा है, जिसमें कोई विकार नहीं है। ये छह प्रकार के विकार काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद एवं मत्सर मन के धर्म हैं, आत्मा के नहीं हैं।
आत्मा कभी किसी कामना से चलायमान नहीं होती। वह सभी प्रकार के द्वंद्वों में निष्कंप रहता है। वह एक ही है तथा स्वयं मोक्ष स्वरूप ही है। उसे मोक्ष प्राप्ति की भी कामना नहीं है। यह राग एवं विराग दोनों से रहित है। ऐसे आत्मस्वरूप में स्थित होकर तू कामों की कामना करके क्यों दुखी होता है? वदंती श्रुतयः सर्वा निर्गुणम शुद्धमव्ययम। अशरीरम समम तत्वम तन्माम विधि न संशय। संपूर्ण श्रुतियाँ आत्मतत्व को निर्गुण, शुद्ध, नाश रहित, शरीर से रहित, समरूप ही कहती हैं। वही तुम मुझे जानो, इसमें संशय नहीं है। दत्तात्रेय जी आत्मतत्व का वर्णन करते हुए कहते हैं कि सभी श्रुतियाँ ब्रह्म को निर्गुण, सत्व, रज, तम गुणों से रहित, शुद्ध, नाश रहित, अशरीरी, सर्वत्र समान रूप से व्याप्त आदि कहती हैं। वही ब्रह्म आत्म रूप में मैं हूँ, इसमें कोई संशय नहीं है। आत्मा एवं ब्रह्म में कोई भिन्नता है ही नहीं। साकार मंडृतम विद्धि निराकारम एतत्तत्वोपदेशेन न पुनर्भव निरंतरम। संभव। साकार को मिथ्या जान, निराकार को निरंतर, नित्य जान। इस तत्व के उपदेश से संसार में पुनः उत्पत्ति नहीं होती। इस सूत्र में दत्तात्रेय जी कहते हैं कि सृष्टि में दिखाई देने वाले सभी साकार रूप उस एक ही निराकार तत्व ब्रह्म की अभिव्यक्ति है। वही एक निराकार ब्रह्म अनेक साकार रूपों में प्रकट हुआ है, जिससे वे इससे भिन्न नहीं हैं, किंतु इनके रूप हमेशा बदलते रहते हैं, जिससे ये मिथ्या हैं। इन पर विश्वास सकता। ये सत्य जैसे प्रतीत होते हैं, किंतु सत्य नहीं दिखाई देते हैं। ये रूप शाश्वत भी नहीं है, बनते बिगड़त रहत हैं। केवल एक ब्रह्म ही ऐसा है जो शाश्वत है, कभी नष्ट नहीं होता। इस शाश्वत को प्राप्त करने से ही मनुष्य जीवन मृत्यु के चक्र से छुटकारा पा सकता है। मुक्ति का अन्य कोई उपाय नहीं है। यही तत्वोपदेश है। एकमेव समम तत्वम वदंती ही विपश्चिता। रागत्यागात पुनश्चित्तमेकानेकम न विद्यते। विद्वानजन कहते हैं कि एक ही तत्व समान रूप से व्याप्त है। राग के त्याग देने से यह चित्त फिर एक और अनेक को नहीं जानता। राग मन का धर्म है जिसके वशीभूत होकर मनुष्य को सृष्टि में अनेकता दिखाई देती है। वह उस एक तत्व ब्रह्म को नहीं जान सकता। वह एक ही चेतन तत्व मन के पार जाने पर ही झात हो सकता है, जिसके लिए राग का त्याग आवश्यक है। जो व्यक्ति राग, वासना, कामना, इच्छाओं आदि से ऊपर उठ जाता है, उसी को उस परम तत्व ब्रह्म की अनुभूति होती है तथा उसी अवस्था में उसे ज्ञान होता है कि वही ब्रह्म सृष्टि में समान रूप से व्याप्त है।
ये भिन्नताएं जो दिखाई दे रही हैं वे भ्रांति मात्र हैं। राग के त्याग देने से ही एक और अनेक का भेद मिट जाता है। फिर यह मन एक ब्रह्म को ही सत्य मानने लग जाता है। अनात्म रूपम च कथम समाधि, रात्म स्वरूपम च कथम समाधि, अस्तीति नास्तीति कथम समाधि, मोक्ष स्वरूपम यदि सर्वमेकम। अनात्म रूप को समाधि कैसे हो सकती है तथा आत्मस्वरूप को समाधि कैसे हो सकती है? इसी प्रकार है और नहीं है की भी समाधि कैसे हो सकती है, और जो मोक्ष स्वरूप एक ही ब्रह्म है तो भी समाधि कैसे हो सकती है? इस सूत्र में दत्तात्रेय जी आत्मबोध के लिए समाधि की अनावश्यकता बताते हुए कहते हैं कि संसार में दो ही प्रकार के पदार्थ दिखाई देते हैं, आत्म और अनात्म पदार्थ, अर्थात चेतन एवं जड़। जड़ पदार्थ कभी समाधि नहीं लगा सकते तथा चेतन आत्मा स्वयं शुद्ध एवं पूर्ण है, जिसे समाधि की आवश्यकता ही नहीं है। और यदि कोई कहता है कि आत्मा नहीं है, ब्रह्म नहीं है, तो फिर समाधि की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि जब है ही नहीं तो समाधि द्वारा किसे जानने का प्रयत्न किया जा रहा है। और जो कहता है आत्मा है, ब्रह्म है आदि, तो जिसे इसका ज्ञान हो गया है कि वह है, तो फिर समाधि का क्या प्रयोजन है? दत्तात्रेय जी इसमें यही कहना चाहते हैं कि जिसे आत्मबोध हो गया उसके लिए समाधि का कोई प्रयोजन नहीं रहता। अष्टावक्र गीता में भी कहा गया है कि आत्मा असंग, क्रिया रहित, स्वयं प्रकाश एवं निर्दोष है, इसलिए उसके लिए समाधि का अनुष्ठान नहीं हो सकता। समाधि भी बंधन का कारण बन जाती है। विशुद्धोसि समम तत्वं विदेहस्त्वमजो व्ययः जानामहि न जानामीत्यात्मानं मन्यस्य कथम। तू आत्मा स्वरूप होने से विशुद्ध, समरस, देह रहित, जन्म से रहित तथा नाश से रहित है, फिर तू यह कैसे मानता है कि मैं आत्मा को जानता हूं, मैं आत्मा को नहीं जानता? दत्तात्रेय जी अपने शिष्य को आत्मस्वरूप का बोध कराते हुए कहते हैं कि तू शरीर एवं मन आदि नहीं है, बल्कि आत्मस्वरूप ही है, जो विशुद्ध, समरस, देह रहित, जन्म मृत्यु से रहित है तथा जिसका कभी नाश नहीं होता। जब तू इस आत्मा से पृथक है ही नहीं, फिर यह कैसे मानता है कि मैं आत्मा को जानता हूं अथवा इसे नहीं जानता? ऐसे कथन से यह ज्ञात होता है कि तू जानने वाला है तथा आत्मा जानने योग्य है, दोनों भिन्न हैं। यही तेरी भ्रांति है कि मैं आत्मा से भिन्न कोई अन्य जीव हूं, तभी ऐसा कहा जा सकता है। किंतु तू आत्मा से भिन्न कोई अन्य जीव है ही नहीं, बल्कि स्वयं आत्मा ही है। इसलिए तेरा यह कथन मिथ्या एवं भ्रांतिपूर्ण है। इसका त्याग करके अपने को आत्मा ही जान।
तत्वमस्यादिवाक्यैश्च स्वात्मा ही प्रतिपादितः नेति नेति श्रुतिर्भूयादनृत पांचभौतिकम। और तत्वमसि, यह तू ही है आदि वाक्यों से अपने आत्मा का ही प्रतिपादन किया गया है और श्रुति नेति नेति कहती है। यह पंचभौतिक मिथ्या है। वेदों में जिस तत्वमसि शब्द का प्रयोग करके कहा गया है कि जिस ब्रह्म की, परम चेतन की अनुभूति तुझे हो रही है, वह तुझसे किसी प्रकार भिन्न नहीं है, बल्कि तू भी वही चैतन्य स्वरूप आत्मा है। यह जो तेरा पंचभौतिक शरीर एवं जगत जो तुझे दिखाई दे रहा है, वह मिथ्या है। तू यह जड़ शरीर नहीं, बल्कि चेतन आत्मा है। आत्मन्येवात्मना सर्वं त्वया पूर्ण निरंतरम ध्याता ध्यानम न ते चित्तम निर्लज्जन ध्यायते कथम। तेरी आत्मा से ही सभी आत्म रूप से पूर्ण एवं निरंतर है, इसलिए ध्याता और ध्यान तुम्हारे नहीं है। फिर यह निर्लज्ज मन कैसे ध्यान करता है? दत्तात्रेय जी फिर कहते हैं कि तेरी आत्मा सभी प्रकार से पूर्ण है एवं शाश्वत है तथा अन्य सभी उसी के कारण पूर्ण है। जब एक ही है तो कौन किसका ध्यान करे? ध्याता और ध्येय भिन्न है ही नहीं, तो यह ध्यान तुम्हारे लिए नहीं है। जब इसका ज्ञान हो गया कि मैं मन नहीं आत्मा ही हूं, तो फिर यह निर्लज्ज मन कैसे ध्यान करता है? अर्थ यह है कि आत्मज्ञान के बाद ध्यान भी व्यर्थ हो जाता है। शिवम न जानामि कथम वदामि, शिवम न जानामि कथम भजामि, अहम शिवश्चेत परमार्थ तत्वम समस्वरूपम गगनोपमम च। मैं शिव को नहीं जानता तो कैसे उसका वर्णन करूं? मैं शिव को नहीं जानता तो कैसे उसे भजूं? मैं ही शिव स्वरूप एवं परमार्थ तत्व हूं, जो गगन के तुल्य और सम स्वरूप है। दत्तात्रेय जी इस सूत्र में ब्रह्म के वर्णन एवं भजन की व्यर्थता बताते हुए कहते हैं कि वह ब्रह्म शिव स्वरूप अर्थात कल्याण स्वरूप है, किंतु अज्ञान की स्थिति में न मैं उसे इंद्रियों से देख सकता हूं, न बुद्धि से जान ही सकता हूं। फिर मैं किस प्रकार उसका वर्णन कर सकता हूं तथा उसका भजन, कीर्तन एवं उसका गुणगान भी कैसे किया जा सकता है? तथा अब जब मैंने जान लिया कि मैं स्वयं ही शिवरूप एवं परम तत्व हूं, जो आकाश के सदृश विस्तृत एवं सर्वत्र समान रूप से व्याप्त है, जो मेरे से भिन्न नहीं है, तो भी उसका वर्णन एवं भजन नहीं किया जा सकता। अर्थ यही है कि ब्रह्म के ज्ञान के बिना, उसे जाने बिना भजन कीर्तन नहीं हो सकता, न ज्ञान के बाद भजन कीर्तन का कोई महत्व ही है। नाहम तत्वम समम तत्वम कल्पना हेतु वर्जितम ग्राह्य ग्राहक निर्मुक्तम स्वयं वेद्यम कथम भवेत। न मैं तत्व हूं, न किसी के समान तत्व हूं, कल्पना तथा उसके हेतु से भी रहित हूं, ग्राह्य तथा ग्राहक के व्यवहार से भी रहित हूं, स्वयं वेद्य भी कैसे होवे।
दत्तात्रेय जी इसी क्रम में आत्मस्वरूप की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि यह आत्मा न तो सृष्टि से कोई भिन्न तत्व है, न किसी के समान है। शास्त्रों में कहा गया है, एकमेवाद्वितीयम, वह एक ही है और अद्वितीय है। वैसा दूसरा कोई है ही नहीं जिसकी उससे तुलना की जा सके। यह कल्पना एवं उसके कारण से भी रहित है। न वह ग्रहण करने वाला है, न ग्रहण करने योग्य है, क्योंकि वही सर्वत्र व्याप्त है। इसलिए उसकी स्ववेद्यता नहीं बन सकती। अनंत रूपम नहीं वस्तु किंचित, तत्वस्वरूपम न ही वस्तु किंचित, आत्मा एक रूपम परमार्थ तत्वम, न हिंसको वापि न छाप्या हिंसा। यह आत्मा ब्रह्म अनंत रूप है, ऐसी अन्य कोई वस्तु नहीं है। ये ब्रह्म ही तत्व स्वरूप है, ऐसी कोई अन्य वस्तु नहीं है। ये आत्मा एक रूप ही है तथा परमार्थ तत्व है, इसलिए न तो कोई हिंसक है, न अहिंसा ही है। आत्मा अनंत रूप वाली है। सृष्टि में जितने भी रूप हैं वे सब आत्मा ही हैं, उसी के भिन्न भिन्न रूप हैं। आत्मा से भिन्न अन्य कोई वस्तु इस जगत में नहीं है। यह ब्रह्म एक ही तत्व है जिससे इस सृष्टि का निर्माण हुआ है, अन्य कोई तत्व नहीं है। यह परमार्थ में एक ही तत्व है जिसका सर्वत्र विस्तार है, इसलिए हिंसक और अहिंसा भी नहीं है। जिस ज्ञानी को इस एक तत्व ब्रह्म की अनुभूति हो जाती है, उसके लिए हिंसा, हिंसक एवं अहिंसा शब्द ही व्यर्थ हो जाते हैं। हिंसा और अहिंसा की बातें अज्ञानी ही करते रहते हैं, जो सृष्टि में सबको भिन्न भिन्न समझते हैं। भगवान कृष्ण ने भी इसी अद्वैत की दृष्टि को प्रकट करते हुए अर्जुन से कहा था कि जो इस आत्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसको मरा जानता है, वे दोनों ही नहीं जानते, क्योंकि यह आत्मा न तो किसी को मारता है और न किसी के द्वारा मारा जाता है। घटे भिन्न घटाकाशम सुखीनम शिवेण मनसा शुद्धो न भेद भेद वर्जितम प्रतिभाति में। घट के नाश होने पर घटाकाश महाकाश में लीन होकर भेद रहित हो जाता है। इसी प्रकार शुद्ध मन से शुद्ध ही प्रतीत होता है। मुझे आत्मा का भेद प्रतीत नहीं होता है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि जिस प्रकार घट का आकाश महाकाश से भिन्न प्रतीत होता है, किंतु घट के नष्ट हो जाने पर वह घटाकाश महाकाश में ही विलीन हो जाता है तथा दोनों का भेद ही मिट जाता है। भेद तो पहले भी नहीं था, किंतु अज्ञानी उनमें भेद समझते थे। इसी प्रकार शुद्ध मन से शुद्ध आत्मा ही प्रतीत होता है, किंतु लिंग शरीर के कारण मनुष्य को अज्ञानवश दोनों में भेद की प्रतीति होती है, जिससे वह जीवात्मा को आत्मा से भिन्न समझता है। जब मन शुद्ध हो जाता है तो उसे आत्मा भी शुद्ध ही ज्ञात होता है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मेरा मन शुद्ध हो जाने से मुझे आत्मा और जीवात्मा में भेद ज्ञात नहीं होता।
शुद्ध मन ही शुद्ध आत्मा का ज्ञान कर सकता है। न घटो, न घटाकाशो, न जीवो जीव विग्रह, केवलम ब्रह्म संविधि वेद्य वेदक वर्जितम। न घट है, न घटाकाश है, न जीव है, न उसका कोई विग्रह है। केवल ब्रह्म को ही सम्यक जान जो ज्ञान तथा ज्ञाता से रहित है। भगवान दत्तात्रेय जी कहते हैं कि घट के कारण ही अज्ञानवश घटाकाश एवं महाकाश में भेद की प्रतीति होती है, जबकि दोनों में भिन्नता नहीं है। इसी प्रकार जीव और जीवात्मा की आत्मा से भिन्न प्रतीति होती है, जबकि दोनों एक ही ब्रह्म है। ऐसा है शिष्य, तू सम्यक रूप से जान ले। जिस प्रकार घट के नष्ट होने पर महाकाश ही शेष रह जाता है, उसी प्रकार अंतःकरण के कारण जीवात्मा की जो उपाधि है, वह अंतःकरण के नष्ट होने पर जीव का जीवत्व भी नहीं रहता। एक ब्रह्म ही शेष रहता है जो विषय विषयी भाव से रहित है। सर्वत्र सर्वदा सर्वमात्मानं सतत ध्रुवम सर्वं शून्यमशून्य च तन्मां विद्धि न संशय। तू आत्मा को सर्वत्र सदा सर्वरूप सब कुछ सतत एवं नित्य जान तथा इस समस्त जगत को शून्य जान और आत्मा को ही अशून्य जान। वह आत्मा मुझे ही जान, इसमें संशय नहीं है। दत्तात्रेय जी शिष्य को कहते हैं कि यह आत्मा सर्वत्र है, सर्वकाल में है, सभी रूपों में है, निरंतर एवं नित्य है। ऐसा तू जान तथा यह समस्त जगत शून्य रूप है, जिसकी आत्मा से भिन्न कोई सत्ता नहीं है, एवं यह आत्मा ही एकमात्र अशून्य है, क्योंकि इसी की एकमात्र सत्ता है, इसलिए यही सत्य है। मुझे इसका ज्ञान हो गया है, इसलिए मैं आत्मा ही हूं, इसमें कोई संशय नहीं है। वेद न लोका न सुरा न यज्ञा वर्णाश्रमो नैव कुलम न जाति न धूतमार्गो न च दीप्ति मार्गो ब्रह्म करूपम परमार्थ तत्वम। वेद भी नहीं है, लोक भी नहीं है, देवता भी नहीं है, यज्ञ भी नहीं है, वर्ण और आश्रम भी नहीं है, न कुल है, न जाति है, धूत मार्ग भी नहीं है और न अग्निमार्ग ही है। केवल एक रूप ब्रह्म ही परमार्थ तत्व है। दत्तात्रेय जी इस सूत्र में ज्ञान की अंतिम भूमिका का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जो ज्ञानी ज्ञान की अंतिम भूमिका में पहुंच जाता है, उसे केवल एक ब्रह्म ही सत्य स्वरूप दिखाई देता है। अन्य सभी जागतिक वस्तुएं उसे शून्य रूप प्रतीत होने लगती हैं। यहां तक कि देवता एवं विभिन्न लोक भी उसे असत्य एवं शून्यवत प्रतीत होते हैं। व्याप्य व्यापक निर्मुक्तम त्वमेकः सफलो यदि प्रत्यक्षम चापरोक्षम च ह्यंतमाणम मन्यस्य कथम। यदि तू एक ही फल के सहित है और व्याप्त व्यापक भाव से रहित है, तू प्रत्यक्ष और अपरोक्ष आत्मा को कैसे मानता है? दत्तात्रेय जी अपने शिष्य को कहते हैं कि तू यह मानता है कि यह आत्मा एक ही है तथा यही जीवन का अंतिम फल है। इसके लिए व्याप्त एवं व्यापक शब्द का प्रयोग भी उचित नहीं है, क्योंकि एक में व्याप्य और व्यापक शब्द का प्रयोग नहीं हो सकता।
फिर तू इसको प्रत्यक्ष और अपरोक्ष कैसे मानता है? प्रत्यक्ष और अपरोक्ष कहने में भी द्वैत की ही अनुभूति होती है, जबकि आत्मा द्वैत रहित है। अद्वैतम केचिदिच्छन्ति द्वैतमिच्छन्ति चापरे, समम तत्वम न विन्दन्ति द्वैताद्वैत विवर्जितम। कुछ अद्वैत की इच्छा करते हैं और कुछ द्वैत की इच्छा करते हैं, किंतु वे समतत्व को नहीं जानते, जो द्वैत और अद्वैत से रहित है। कुछ लोग अद्वैत की इच्छा करते हैं, वे जीव और ब्रह्म को भिन्न नहीं मानते तथा कुछ इन्हें भिन्न मानकर द्वैत की इच्छा करते हैं। वे जीव को ईश्वर के अधीन मानते हैं। किंतु दत्तात्रेय जी कहते हैं, द्वैत और अद्वैत की भावना मनुष्य द्वारा आरोपित की गई है। द्वैत होने पर ही अद्वैत की बात कही जा सकती है। जब द्वैत है ही नहीं तथा वही एक तत्व समान रूप से सर्वत्र व्याप्त है, फिर उसे द्वैत अथवा अद्वैत कैसे कहा जा सकता है? वह इन दोनों से परे है तथा एक ही है। श्वेतादिवर्ण रहितम शब्दादिगुण वर्जितम कथयन्ति कथम तत्वम मनोवाचाम गोचरम। जो सफेद आदि वर्णों से रहित है, शब्दादि गुणों से भी रहित है, जो मन और वाणी का विषय ही नहीं है, उसे तत्व किस प्रकार कहा जा सकता है? कई विद्वान ब्रह्म के लिए तत्व शब्द का प्रयोग करते हुए कहते हैं कि ब्रह्म ही एकमात्र तत्व है जो सृष्टि का कारण है, किंतु दत्तात्रेय जी कहते हैं कि तत्व उसे कहा जाता है जिसका सफेद, काला आदि कोई रंग हो, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध आदि कोई गुण हो, जिसे जाना जा सके, जिसका वर्णन किया जा सके, जिसे देखा जा सके आदि। किंतु यह ब्रह्म ऐसा है जो मन, वाणी एवं आंखों का विषय ही नहीं है, न इसका कोई रंग, रूप एवं गुण है जिससे इसको जाना जाए। इसलिए इसके लिए तत्व शब्द का प्रयोग नहीं किया जा सकता। यदा नृतामिदं सर्वं देहादि गगनोपमम तदा ही ब्रह्म संवेत्ति न दे द्वैत परंपरा। जिस समय यह संपूर्ण दृश्य जगत मिथ्या ज्ञात होने लगे तथा ये शरीर आदि आकाश के समान शून्य जान पड़े, तभी ब्रह्म को ठीक प्रकार से जाना जाता है। उस समय तुझे द्वैत परंपरा का भान नहीं होगा। आत्मज्ञान अथवा ब्रह्म की अनुभूति से पूर्व इस सृष्टि में सर्वत्र द्वैत दिखाई देता है। सभी पदार्थ भिन्न भिन्न जात होते हैं, यहां तक कि जीव और ब्रह्म में भी भिन्नता जात होती है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि आत्मज्ञान के बाद ही मनुष्य को ज्ञात होता है कि यह संपूर्ण जगत मिथ्या है, केवल एक ब्रह्म ही सत्य है। ये सृष्टि उसी का विस्तार मात्र है, उससे किसी प्रकार भिन्न नहीं है।
भिन्नता की सारी कल्पना ही अज्ञान के कारण है, जो ज्ञान प्राप्ति पर नष्ट हो जाती है, जिससे यह सृष्टि मिथ्या ज्ञात होने लगती है तथा शरीर का भी पृथक अस्तित्व समाप्त हो जाता है। वह भी आकाशवत शून्य ज्ञात होने लगता है। इसी अवस्था में कहा जा सकता है कि उसे ब्रह्म का वास्तविक ज्ञान हो गया है तथा इस ज्ञान के बाद ही जगत में दिखाई देने वाली समस्त द्वैत की धारणा व परंपरा का अंत हो जाता है। इससे पूर्व द्वैत ही दिखाई देता है। परेण सहजात्मा ह्यभिन्नः प्रतिभाति में व्योमाकार तथैवेकम ध्याता ध्यानम कथम भवेत्। मुझे यह भान हो रहा है कि यह अनादि आत्मा परब्रह्म से भिन्न नहीं है, जो आकाश के समान व्यापक एवं एक ही है, तो फिर ध्याता और ध्यान कैसे हो सकता है? ध्यान तभी किया जा सकता है जब ध्यान करने वाला तथा जिसका ध्यान किया जाता है वह भिन्न हो। ध्यान किसी साकार का स्वयं से भिन्न मानकर ही किया जाता है, किंतु निराकार का ध्यान संभव नहीं है। अपनी चित्त की वृत्तियों को रोककर सभी प्रकार की चेष्टाओं से मुक्त होकर स्थित रहना ही ध्यान है। इसी से आत्मानुभूति होती है तथा आत्मानुभूति के बाद ही साधक को जीव और ब्रह्म की एकता का अनुभव होता है। दत्तात्रेय जी ज्ञान को उपलब्ध होने के बाद ही कहते हैं कि यह आत्मा अनादि है तथा यह ब्रह्म से किसी प्रकार भिन्न नहीं है। यह ब्रह्म के समान ही सर्वव्यापक है तथा एक ही है। समस्त सृष्टि का विस्तार है। आत्मा से भिन्न कुछ है ही नहीं। ये आत्माएं अनेक नहीं है, न ब्रह्म से भिन्न ही है जिससे आत्मा ब्रह्म का ध्यान करे। यह मिथ्या है, इसलिए मेरे लिए ध्यान व्यर्थ हो गया है, न मैं ध्याता ही हो सकता हूं। यथ करोमि यदश्नामि यज्जुहोमि ददामि यत् एतत् सर्वं न ये किंचिद विशुद्धोऽहमजो व्ययः। जो मैं करता हूं, जो मैं भक्षण करता हूं, जो मैं हवन करता हूं, जो मैं देता हूं, वह सब किंचित भी मेरा नहीं है। मैं विशुद्ध, जन्म रहित एवं नाश रहित हूं। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं विशुद्ध, जन्म रहित एवं नाश रहित आत्मा हूं, जो न कुछ करता है, न खाता है, न हवन करता है, न देता है, न लेता है। इसलिए ये सभी कर्म मेरे नहीं हैं। ये मन एवं इंद्रियों के धर्म हैं जो इनसे स्वभाववश हो रहे हैं। मेरा इनसे कोई संबंध नहीं है। मैं शरीर, मन, इंद्रियों आदि से भिन्न हूं। सर्वं जगद्विद्धि निराकृतिदम, सर्वं जगद्विद्धि विकारहीनम, सर्वं जगद्विद्धि विशुद्ध देहम, सर्वं जगद्विद्धि शिवैकपरूम। इस संपूर्ण जगत को तू आकार रहित जान, इस संपूर्ण जगत को तू विकार रहित जान, इस संपूर्ण जगत को तू विशुद्ध ब्रह्म का शरीर जान, इस संपूर्ण जगत को तू कल्याण स्वरूप जान।
वेदांत की अद्वैत की मान्यता अनुसार यह संपूर्ण जगत ब्रह्म से भिन्न नहीं है। इसमें जो आकार एवं विकार दिखाई देते हैं वह मन की कल्पना मात्र है। वस्तुतः यह ब्रह्म की ही भांति निराकार, बिना आकार वाला, विकारों से रहित है। यह ब्रह्म का ही शरीर मात्र है, इसलिए यह ब्रह्म के समान ही कल्याण स्वरूप है। जगत किसी को दुख नहीं देता। मनुष्य के अज्ञान के कारण इसे ठीक प्रकार से न समझने के कारण तथा इसकी प्रकृति से विपरीत जाने के कारण ही उसे दुख होता है, अन्यथा यह तो कल्याण स्वरूप ही है। तत्वम त्वम हि न संदेह किंजानाम्यत्र व पुनः असंवेद्यम स्वसंवेद्यम आत्मानं मन्यसे कथम। वह तू ही है तथा तू वही है, इसमें कोई संदेह नहीं है, फिर और मैं क्या जानूं। फिर आत्मा को असंवेद्य किसी से भी जानने योग्य नहीं तथा स्वसंवेद्य अपने से ही जानने योग्य कैसे माना जाए। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैंने यह स्पष्ट रूप जान लिया है कि वह ब्रह्म तू ही है तथा तू स्वयं ब्रह्म ही, इसमें मुझे कुछ भी संदेह नहीं है। फिर मैं और क्या जानूं, जानने को कुछ भी शेष नहीं रहा। जो सारभूत था वह जान लिया। अब मैं यह नहीं कह सकता कि वह जानने योग्य नहीं है, क्योंकि मैंने उसे जान लिया है, तथा मैं यह भी नहीं कह सकता कि वह अपने से ही जानने योग्य है। जब मेरा ब्रह्म से भिन्न कोई अस्तित्व ही नहीं है तो मैं अपने को जानने वाला कैसे कह सकता हूं? ज्ञान प्राप्ति के बाद ज्ञाता और ध्येय की भिन्नता ही समाप्त हो जाती है। माया माया कठम तात छाया छाया न विद्यते तत्वमेकमिदं सर्प व्योमाकारम निरंजनम। हे तात, माया और अमाया कैसे है? छाया और अछाया भी विद्यमान नहीं है। यह तू एक ही है तथा यह संपूर्ण जगत आकाश के समान व्यापक एवं निर्दोष है। व्याख्या दत्तात्रेय जी फिर शिष्य को कहते हैं कि हे तात, तू एक ही ब्रह्म है तथा यह संपूर्ण जगत आकाश के समान आकार वाला एवं निर्दोष है। फिर इसमें माया और अमाया अर्थात प्रकृति और पुरुष तथा छाया और धूप का भेद कैसे हो सकता है? समस्त भेद अज्ञान के ही कारण जात होते हैं। आत्मा भेद रहित है। आदिमध्यांत युक्तोऽहं न बद्धोऽहं कदाचन स्वभाव निर्मलः शुद्धः इति मे निश्चिता मतिः। मैं आदि, मध्य और अंत से रहित हूं, न मैं कभी बद्ध ही हूं। मेरी यह निश्चित मति है कि मैं स्वभाव से ही निर्मल और शुद्ध हूं। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि ब्रह्म का कोई आदि, मध्य व अंत नहीं है। न वह कभी उत्पन्न हुआ है, न उसका नाश ही होता है। मैं स्वयं आत्मस्वरूप होने से ब्रह्म ही हूं, इसलिए मेरा भी आदि, मध्य और अंत नहीं है। मैं सदा से हूं तथा सदा ही रहूंगा। एक ही होने से मेरा कोई बंधन भी नहीं है, इसलिए मैं मुक्ति की बात भी नहीं कहता।
मेरा यह निश्चय है कि मैं ब्रह्म की ही भांति स्वभाव से ही निर्मल एवं शुद्ध हूं। मेरे में कोई विकार है ही नहीं। महदादि जगत सर्वम न किंचित प्रतिभाति में। ब्रह्मैव केवलम सर्प कथम वर्णाश्रम स्थिति। महतत्व आदि से इस संपूर्ण जगत का मुझे थोड़ा सा भी ज्ञान नहीं होता। केवल ब्रह्म ही सब कुछ है, फिर वर्णाश्रम की स्थिति किस प्रकार हो सकती है? दत्तात्रेय जी कहते हैं कि सृष्टि के आरंभ में सर्वप्रथम महतत्व की उत्पत्ति प्रकृति एवं पुरुष के संयोग से हुई। इसके बाद उसी से समस्त जड़ एवं चेतन सृष्टि का निर्माण हुआ, जो अनेक रूपों में दिखाई देती है। किंतु मुझे इन विभिन्नताओं का थोड़ा सा भी भान नहीं होता, क्योंकि सब उसी एक ब्रह्म का विस्तार है। जिस प्रकार स्वर्णकार को विभिन्न प्रकार के आभूषणों में केवल स्वर्ण ही दिखाई देता है, उसी प्रकार मुझे इन विभिन्न पदार्थों में केवल एक ब्रह्म ही दिखाई देता है। वर्ण एवं आश्रमों की स्थिति का भी मुझे भान नहीं होता, क्योंकि मैं सभी प्राणियों में एकमात्र आत्मा ही देखता हूं। ये विभाग शरीर एवं मन को लेकर है, जिसका मेरे से कोई संबंध नहीं है। जानामि सर्वथा सर्वमहमेको निरंतरम निरालंबम शून्यम च शून्यम व्योमादि पंचकम। मैं जानता हूं कि ये आकाशादि पंचक, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश शून्य है, तथा मैं सब प्रकार से सर्वरूप एक ही निरंतर, आलंबन रहित एवं अशून्य हूं। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि ज्ञान प्राप्ति के बाद मुझे ज्ञात हो गया कि ये पंचभूत शून्यवत है, जिनकी अपनी स्वयं की कोई सत्ता नहीं है। मैं ब्रह्म स्वरूप होने से केवल इस जगत में सर्वरूप हूं, एक ही हूं, सदा रहने वाला हूं तथा आलंबन रहित हूं। मेरा कोई आलंबन नहीं है तथा इस सृष्टि में मैं ही एकमात्र सत्ता स्वरूप सत्य तत्व हूं। अन्य सभी मेरी ही अनुकृतियां मात्र हैं जो भ्रमवश सत्य प्रतीत होती हैं। न षंढो, न पुमान स्त्री, न बोधो न कल्पना, सानंदो व निरानंदमात्मानं मन्यसे कथम। आत्मा न नपुंसक है, न पुरुष है, न स्त्री है, न ज्ञान है, न कल्पना ही है। यह आनंदमय एवं निरानंद भी नहीं है। फिर तुम आत्मा को किस प्रकार का मानते हो? दत्तात्रेय जी शिष्य से प्रश्न करते हैं कि हे शिष्य, यह आत्मा पुरुष भी नहीं है ना यह स्त्री ही है, यह नपुंसक भी नहीं है, यह ज्ञान एवं कल्पना भी नहीं है, बल्कि एक ही सबका साक्षी मात्र है। यह आनंदमय एवं निरानंद भी नहीं है। ऐसी स्थिति में तुम्हारी आत्मा के प्रति किसी प्रकार की मान्यता है? यदि तुम उसे उपर्युक्त गुणधर्म वाली मानते हो तो इसका अर्थ है तुम्हें अभी आत्मा का ज्ञान हुआ नहीं, तुम भ्रम में हो। आत्मा सभी गुणों एवं उपाधियों से रहित केवल चैतन्य सत्ता मात्र है। षडंगयोगान्न तु नैव शुद्धम, मनोविनाशान्न तु नैव शुद्धम।
गुरुपदेशान्न तु नैव शुद्धम स्वयं च तत्त्वं स्वयमेव शुद्धम। आत्मा षडंग योग से शुद्ध नहीं होता, मन के नाश होने से भी शुद्ध नहीं होता, गुरु के उपदेश से भी शुद्ध नहीं होता। वह स्वयं ही सार तत्व है और स्वयं ही शुद्ध है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि आत्मा स्वयं सार तत्व है, वह सदा सर्वदा ही शुद्ध है। उसमें कोई विकार है ही नहीं, वह कभी दूषित हो ही नहीं सकता। इसलिए जो आत्मा को शुद्ध करने के लिए षडंग योग, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, ये षडंग योग कहलाते हैं, कि साधना करने की बात कहते हैं, जो मन के विनाश की बात कहते हैं, तथा जो कहते हैं कि गुरु के उपदेश से वह शुद्ध होती है, ये सब गलत कहते हैं, क्योंकि वह दूषित हुई ही नहीं है, फिर किसे शुद्ध किया जाए। अशुद्ध मन होता है, जो कई प्रकार के विकारों वाला है, उसे शुद्ध करना है, उसी का निरोध करना है, जिससे आत्मा का स्वरूप पहचाना जा सके। पतंजलि ने भी चित्त की वृत्तियों के निरोध की बात कही है। आत्मशुद्ध की बात कहीं नहीं कही गई है। नहीं पंचात्म को देहो विदेहो वर्तते आत्मैव केवलम सर्वम तुरीयम चत्रयम नहीं कथम। आत्मा पंचभौतिक शरीर भी नहीं है तथा देह से रहित भी नहीं वर्तता है। आत्मा ही केवल और सर्वरूप है, फिर इसकी तुरीय और तीन अवस्थाएं कैसे हैं? दत्तात्रेय जी कहते हैं कि यह आत्मा पंचभौतिक शरीर नहीं है, क्योंकि यह शरीर जड़ पदार्थों से निर्मित है, किंतु यह बिना शरीर वाला भी नहीं है, क्योंकि यह संपूर्ण शरीरों में व्याप्त है। ये समस्त दृश्य पदार्थ उसी के शरीर हैं जिनके भीतर वह अवस्थित है। यह आत्मा एक ही तथा सर्वरूप है, सभी रूप उसी के हैं। ये चार अवस्थाएं जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति एवं तुरीय आत्मा की अवस्थाएं नहीं हैं, बल्कि ये मन की ही अवस्थाएं हैं। न बद्धो नैव मुक्तोहम, न चाहम ब्रह्मणः पृथक, न कर्ता न च भोक्ता हम व्याप्य व्यापक वर्जितः। मैं बद्ध भी नहीं हूं, न मुक्त ही हूं, मैं ब्रह्म से भिन्न भी नहीं हूं, न मैं कर्ता हूं और न भोक्ता हूं। मैं व्याप्य और व्यापक भाव से भी रहित हूं। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं आत्मस्वरूप होने से ब्रह्म से किसी प्रकार भिन्न नहीं हूं, इसीलिए मेरा कोई बंधन नहीं है, क्योंकि ब्रह्म एक ही है तो बंधन का कोई दूसरा कारण कैसे हो सकता है? और जब बंधन ही नहीं है तो मुक्ति की बात कैसे कही जा सकती है? मुक्ति के लिए बंध का होना अनिवार्य है, अन्यथा मुक्ति की बात ही नहीं होती। चूंकि ब्रह्म न कर्ता और न भोक्ता, इसलिए मैं भी कर्ता और भोक्ता नहीं हूं। जब ब्रह्म व्याप्त एवं व्यापक भाव से रहित है, इसलिए मैं भी इससे रहित हूं। इस प्रकार मैं सब प्रकार से निरपेक्ष हूं। यथा जलम जले न्यस्तम सलिलम भेद वर्जितम प्रकृतिम पुरुषम तद्वद भिन्नम प्रतिभाति में।
जिस प्रकार जल में फेंका हुआ जल जल रूप ही भेद रहित हो जाता है, वैसे ही प्रकृति और पुरुष मुझे अभिन्न प्रतीत होते हैं। शास्त्रों में सृष्टि रचना में प्रकृति और पुरुष नाम की दो शक्तियों को महत्वपूर्ण माना है। प्रकृति जड़ है तथा पुरुष चेतन है, प्रकृति उपादान कारण है तथा पुरुष निमित्त कारण है। दोनों के संयोग से ही सृष्टि रचना का कार्य आरंभ होता है। किंतु दत्तात्रेय जी कहते हैं कि ये दोनों ही उस पर ब्रह्म की ही दो शक्तियां हैं जो उससे किसी प्रकार भिन्न नहीं है। पुरुष शक्तिमान है तथा प्रकृति उसी की शक्ति है। शक्ति और शक्तिमान भिन्न नहीं हो सकते। शक्ति जड़ है तथा शक्तिमान चैतन्य है। शक्ति शक्तिमान के अधीन ही कार्य करती है। जिस प्रकार जल में फेंका हुआ जल जल रूप ही हो जाता है, उसकी जाति है, उसी प्रकार प्रकृति और पुरुष एक ही ब्रह्म रहित हो जाते हैं, ऐसा मुझे प्रतीत हो रहा है। जिसे ब्रह्म ज्ञान नहीं होता, उन्हीं को इनमें भेद दिखाई देता है। यदि नाम न मुक्तोसि न बद्धोसि कदाचन साकारम च निराकारमात्मानं मन्यसे कथम। यदि ऐसा प्रसिद्ध है कि तू मुक्त भी नहीं है और बद्ध भी नहीं है, तो फिर आत्मा को साकार और निराकार किस प्रकार मानता है? बंधन और मुक्ति में दो का होना अनिवार्य है, एक बंधन तथा दूसरा बंधने वाला। किंतु तू यह मानता है कि बंधन और मुक्ति नहीं है, जैसा तूने जाना है कि ब्रह्म एक ही है, दूसरा कुछ है ही नहीं, इसलिए बंधन और मुक्ति भी नहीं है, तो फिर साकार और निराकार को दो किस प्रकार मानता है? अर्थात बंधन और मुक्ति तथा साकार और निराकार का भेद अज्ञानावस्था में ही प्रतीत होता है। ज्ञानी की अभेद दृष्टि हो जाती है। वह संपूर्ण जगत में एक ब्रह्म को ही सत्ता स्वरूप जानता है। जानामिते परम रूपम प्रत्यक्षम गगनोपमम यथा परम ही रूपम यन्मरीचिजल सन्निभम। मैं तेरे परम रूप को जानता हूं जो प्रत्यक्ष और आकाश के सदृश है। जिस प्रकार जगत का रूप मृग तृष्णा के जल की तरह है, वैसा तुम्हारा नहीं है। दत्तात्रेय जी शिष्य को उपदेश करते हुए कहते हैं कि हे शिष्य, तुम्हारे इस परम रूप को मैं जानता हूं जो ब्रह्म स्वरूप ही है। यह प्रत्यक्ष और आकाश के समान व्यापक है तथा जिस प्रकार जगत का स्वरूप वास्तविक नहीं है, वह मृग तृष्णा के जल के समान भ्रांति रूप ही है, जिससे किसी की प्यास नहीं बुझती, वैसा तुम्हारा स्वरूप नहीं है। अज्ञान के कारण ही तुझे स्वयं की ब्रह्म से भिन्नता ज्ञात होती है। तू जगत के समान भ्रांति रूप नहीं है। न गुरुर्नोपदेशश्च न चोपाधिर्ण में क्रिया विदेहम गगनम विद्धि विशुद्धोहम स्वभावतः। न तो मेरा कोई गुरु है, न उपदेश ही है, न उपाधि है, न क्रिया है। मुझे तू देह से रहित आकाशवत जान, मैं स्वभाव से ही शुद्ध हूं। गुरु और शिष्य का भेद भी अज्ञान में ही ज्ञात होता है। ज्ञान प्राप्ति के बाद यह भेद भी मिट जाता है। स्वयं का आत्मा ही एकमात्र गुरु है, जिसे जानकर ही व्यक्ति गुरुत्व को प्राप्त होता है।
किसी एक को गुरु मान लेने से शिष्य उसी से बंध जाता है। उसकी मूढ़तापूर्ण बातों को ही वह सत्य मानने का दुराग्रह करता है, इसी से सांप्रदायिक संकीर्णता उत्पन्न होती है। अज्ञान अवस्था में जिस किसी से ध्यान मिले वही उसका गुरु हो जाता है। इसलिए ज्ञान प्राप्ति में किसी गुरु विशेष का इतना महत्व नहीं है जितना शिष्य की ज्ञान प्राप्ति की जिज्ञासा एवं उसका मुमुक्षुत्व महत्वपूर्ण है। यही शिष्य की पात्रता है तथा ऐसा शिष्य ही ज्ञान का अधिकारी होता है। गुरु तो निमित्त मात्र होता है। योग वाशिष्ठ में कहा गया है, वास्तव में आत्मा शास्त्र द्वारा नहीं जाना जाता, न गुरु के वचन द्वारा, वह तो अपने अनुभव द्वारा ही जाना जाता है। ज्ञान प्राप्ति के बाद स्वयं की आत्मा ही उसका गुरु होता है। इसलिए दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं स्वयं आत्मस्वरूप हूं, इसलिए अब मेरा न कोई गुरु है, न कोई उपदेश ही है, न मेरी कोई विशेष उपाधि ही है। मुझे अब किसी क्रिया की भी आवश्यकता नहीं है। मैं देह से रहित आकाशवत व्यापक आत्मा हूं जो स्वभाव से ही शुद्ध है। जब मेरे में कोई अशुद्धि ही नहीं है तो फिर गुरु, उपदेश, क्रिया आदि की आवश्यकता ही क्या है? मैं इन सबसे रहित हूं। विशुद्धोस्य शरीरोऽसि न ते चित्तम परात्परम अहम चात्मा परम तत्त्वमिति वक्तुं न लज्जते। तू विशुद्ध है, शरीर से रहित है, तू चित्त भी नहीं है, परात्पर है, प्रकृति से भी परे है। मैं आत्मा हूं, परम तत्व हूं, इस प्रकार कहने में तुझे लज्जा नहीं आती है। दत्तात्रेय जी शिष्य को कहते हैं कि तू शरीर, चित्त एवं प्रकृति से भी परे विशुद्ध आत्मा है, किंतु इसका कथन नहीं किया जा सकता है कि मैं आत्मा हूं, परम तत्व हूं, माया से रहित हूं, क्योंकि ऐसा कहने से भी भिन्नता की ही प्रतीति होती है कि तू शरीर, चित्त आदि भी है जिसको न मानकर अपने को आत्मा मानता है। अद्वैत में ऐसा कथन नहीं बनता क्योंकि दूसरा कुछ है ही नहीं। कठम रोदिशिरे चित्त ह्यात्मैकत्मात्मना भव पिब वत्स कलातीतमद्वैतम परमामृतम। हे चित्त, तू क्यों रुदन करता है? निश्चय ही तू आत्मरूप है। यह मानकर स्वयं आत्मस्वरूप हो जा तथा हे वत्स, तू कला से अतीत अद्वैत रूपी परम अमृत का पान कर। दत्तात्रेय जी अपने शिष्य के चित्त को संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि हे चित्त, तेरा जो विकृत स्वरूप था वह नष्ट हो गया, जिससे तू व्यर्थ में रुदन कर रहा है। अब तुझे शुद्ध चित्त प्राप्त हो गया है तथा यह शुद्ध चित्त ही आत्मस्वरूप है। ऐसा मानकर तू इस भ्रांति का त्याग करके कि मैं चित्त हूं, आत्मस्वरूप हो जा।
तथा कला से भी अतीत, ये ब्रह्म ही है, अन्य कुछ भी नहीं है। इस अद्वैत रूपी परम अमृत का तू पान कर। इस सूत्र में गूढ़ रहस्य छिपा है कि ब्रह्म कोई देखने की वस्तु नहीं है, न अद्वैत की कोई प्रत्यक्ष अनुभूति होती है, बल्कि साधना अथवा अन्य कारणों से। जब मन पूर्णतया शुद्ध एवं निर्मल हो जाता है तो गुरु शिष्य को यह अनुभव कराता है कि यह शुद्ध मन ही आत्मा है, यही ब्रह्म है, इससे भिन्न कुछ भी नहीं है। इसी स्थिति में गुरु शिष्य को तत्वमसि, यह तू ही है का उपदेश देता है, जिससे शिष्य की समस्त भ्रांतियों का निराकरण होकर उसकी अद्वैत में प्रतिष्ठा होती है। यही महावाक्य है जिससे शिष्य का पूर्ण रूपांतरण हो जाता है। गुरु के इस उपदेश के बिना शिष्य की द्वैत की भ्रांति बनी ही रहती है। नैव बोधो न चाबोधो न बोधाबोध एव च यस्येदृशः सदा बोधः सबोधो नान्यथा भवेत्। न तो तू ज्ञान है और न अज्ञान ही है, न ज्ञान एवं अज्ञान का संयुक्त रूप ही है। जिसे इस प्रकार का सदा ज्ञान है वह ज्ञान स्वरूप ही है, वह हमसे भिन्न नहीं होता। ज्ञान की धारणा अज्ञान के ही सापेक्ष होती है। आत्मा स्वयं ज्ञान स्वरूप ही है, उसमें अज्ञान जैसी कोई वस्तु है ही नहीं, इसलिए उसके लिए ज्ञान एवं अज्ञान का प्रयोग नहीं किया जा सकता तथा उसे ज्ञान अज्ञान रूप भी नहीं कहा जा सकता। जिस व्यक्ति को इस प्रकार का ज्ञान हो जाता है कि यह आत्मा सर्वकाल में ज्ञान स्वरूप ही है, उससे भिन्न किसी प्रकार नहीं है, वह पुरुष ज्ञान स्वरूप ही है। ज्ञानम न तर्को न समाधि योगो न देश कालो न गुरुपदेशः। स्वभाव संवित्तिरहम च तत्व माकाशकल्पम सहजम ध्रुवम च। मैं ज्ञान नहीं हूं, तर्क नहीं हूं, समाधि योग भी नहीं हूं, न देश काल और गुरु का उपदेश ही हूं। मैं स्वभाव से ही ज्ञान स्वरूप, यथार्थ वस्तु, आकाश के समान व्यापक और स्वभाव से ही नित्य भी हूं। आत्मा किसी ज्ञान का प्रतिफल नहीं है, न किसी तर्क अथवा समाधि योग का ही प्रतिफल है। यह देश, काल अथवा गुरु के उपदेश का भी प्रतिफल नहीं है कि इन साधनों से उसे जाना जाए। वह स्वयं ज्ञान स्वरूप है, यथार्थ एवं सत्य वस्तु है, जो आकाश के समान व्यापक है तथा नित्य है। उसका ज्ञान किसी साधन से प्राप्त नहीं किया जा सकता, बल्कि सभी ज्ञान उसी के कारण है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं वही आत्मा हूं जो ज्ञान स्वरूप है। न जातो हम मृतो वापि न मे कर्म शुभाशुभम विशुद्धम निर्गुणम ब्रह्म बंधो मुक्तिः कथम मम।
न मैं उत्पन्न हुआ हूं, न मेरी मृत्यु ही है। ये शुभ एवं अशुभ कर्म भी मेरे नहीं है। मैं शुद्ध निर्गुण ब्रह्म हूं। मेरे बंधन और मुक्ति कैसे कैसे हो सकती है? दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं आत्मा हूं, शरीर, मन आदि नहीं हूं। आत्मा का न जन्म होता है, न मृत्यु, इसलिए मैं भी जन्म और मृत्यु से रहित हूं। जन्म एवं मृत्यु केवल शरीर की होती है और मैं शरीर नहीं हूं, इसलिए मेरा जन्म व मृत्यु नहीं है। शुभ अथवा अशुभ कर्म भी मन से होते हैं, किंतु मैं मन नहीं हूं, इसलिए ये कर्म मेरे नहीं हैं। मैं शुद्ध निर्गुण ब्रह्म हूं, जो अजर, अमर, नित्य, शाश्वत एवं अकर्ता है तथा बंधनों से मुक्त है, इसलिए ये गुण ही मेरे धर्म है। मैं बंधन और मुक्ति से रहित हूं। यदि सर्वगतो देव स्थिरः पूर्णो निरंतरः अंतरम ही न पश्यामि सबाह्याभ्यंतर कथम। जब यह आत्मा सर्वत्र व्याप्त है, कभी चलायमान नहीं होता, पूर्ण है, एकरस है, तो मैं इसे शरीर के भीतर ही नहीं देखता, बल्कि वह बाहर और भीतर सर्वत्र है। उसे कैसे न देखें? यह आत्मा चूंकि सर्वत्र है, कभी चलायमान नहीं होता, पूर्ण है, एकरस है। यह शरीर के भीतर और बाहर सर्वत्र व्याप्त है, फिर मैं इसे ध्यान एवं समाधि द्वारा भीतर ही क्यों देखूं? ये समस्त सृष्टि ही ब्रह्म है, उसी का रूप है, फिर मैं बाहर उसे क्यों न देखूं? दत्तात्रेय जी ध्यान को उपलब्ध हो गए, इसलिए वे समस्त सृष्टि को ही आत्मस्वरूप समझकर उसे देखने की बात कह रहे हैं। आत्मवत सर्वभूतानि, यह संपूर्ण सृष्टि आत्मवत ही है, यही ज्ञानी की दृष्टि है। अज्ञानी ही इसे शरीर के भीतर खोजता है। ज्ञानी समस्त सृष्टि में ही आत्मा देखता है। स्फुरत्येव जगत कृत्स्नम खंडित निरंतरम। अहो माया महामोहो द्वैताद्वैत विकल्पना। निश्चय ही इस संपूर्ण जगत का अखंडित एवं निरंतर रूप में स्फुरण हो रहा है। खेद है कि माया और महामोह द्वैत और अद्वैत की कल्पना का भी स्फुरण होता है। एक ही ब्रह्म सर्वव्याप्त है तथा यह संपूर्ण जगत उसी का स्फुरण मात्र है जो अखंड एवं निरंतर रूप से स्फुरित हो रहा है। जिस प्रकार वर्षा की बूंदों में सूर्य के प्रकाश से इंद्रधनुष दिखाई देता है, उसी प्रकार ब्रह्म के प्रकाश से यह जगत दिखाई देता है। उसी प्रकार यह माया प्रकृति तथा महामोह द्वैत और अद्वैत नहीं होते हुए भी दिखाई देते हैं। अतः ये सभी भ्रम मात्र है। साकारम च निराकारम नेति नेतीति सर्वदा। भेदाभेद विनुर्मुक्तो वर्तते केवल शिव। श्रुति सर्वदा ही साकार और निराकार को नेति नेति, ये सब नहीं है, ये सब नहीं है, कहती है।
ये ब्रह्म भेद और अभेद से रहित केवल शिव कल्याण रूप ही वर्तता है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि श्रुति सदा से ही इस बात का निषेध करती रही है कि यह संपूर्ण स्थूल एवं सूक्ष्म जगत, साकार और निराकार जगत ब्रह्म में नहीं है, अर्थात ये ब्रह्म से कोई भिन्न वस्तु नहीं है। ब्रह्म भेद एवं अभेद से रहित ही सर्वत्र व्याप्त है। ब्रह्म के ज्ञान के अभाव में ही सर्वत्र भेद दिखाई देता है, जिससे जगत एवं ब्रह्म को भिन्न माना जाता है तथा भेद की कल्पना से ही उसे अभेद कहा जाता है। जब भेद है ही नहीं तो अभेद कहना भी मिथ्या ही है। वह भेद और अभेद से रहित केवल शिव है। न तेच माता च पिता न बंधुर्न, तेज पत्नी न सुतस्य मित्रम, न पक्षपातो न विपक्षपातः कथम हि संपत्ति दियम हि चित्ते। न तो तेरी माता है, न पिता है, न बंधु है और न पत्नी है, न पुत्र है, न मित्र है, न पक्षपाती है, न विपक्षी है। फिर चित्त में यह संताप कैसे करते हो? माता, पिता, बंधु, पत्नी आदि के सभी संबंध जो संसार में हैं, ये सब मन चित्त के कारण हैं। मन में चूंकि आसक्ति है, मोह है, कुछ पाने की इच्छा है, कुछ भोगने की इच्छा है, इसलिए ये सभी संबंध निर्मित किए जाते हैं। इन संबंधों के निर्माण से पूर्व इनको पहचाना भी नहीं जा सकता कि ये कौन है। न इनसे पूर्व जन्म में कोई संबंध था, न आगे के जन्म में रहेगा। ये संबंध न तो स्थायी है, न शाश्वत। हर जन्म में बदल जाते हैं तथा कई बंधन तो इसी जन्म में बनते व बिगड़ते रहते हैं। मृत्यु पर तो निश्चित रूप से छूट ही जाते हैं। इसलिए ऐसे संबंध केवल क्षणिक ही होते हैं जिसे ज्ञानी कोई महत्व नहीं देता। वह इन संबंधों के होने से न प्रसन्न होता है, न इनके टूटने से वह संताप ही करता है, क्योंकि इनमें उसकी कोई आसक्ति नहीं होती, न इनसे उसकी किसी प्रकार की अपेक्षाएं होती हैं। अज्ञानी ही इनके कारण दुखी होते हैं, वह संताप करते हैं। ये संताप मन के कारण होता है। चेतन आत्मा में संताप नहीं होता। दिवानक्तम न ते चित्ते उदयास्तमयो न ही विदेहस्य शरीरत्वं कल्पयन्ति कथम बुद्धा। तेरे चेतन में दिन और रात्रि नहीं है, न उदय और अस्थि है। जो विदेह है, जिसका कोई शरीर नहीं है, उसमें बुद्धिमान लोग शरीर की कैसे कल्पना करते हैं? यह चेतन आत्मा स्वयं प्रकाशित है। इसको किसी अन्य प्रकार की आवश्यकता नहीं है, बल्कि सभी उसी से प्रकाशवान है। उसमें दिन और रात्रि होती ही नहीं, न उसका कभी उदय और अस्त ही होता है। वह निरंतर प्रकाशित रहता है। वह स्वयं विदेह है जिसका कोई विशेष शरीर नहीं है। इसलिए दत्तात्रेय जी कहते हैं कि बुद्धिमान लोग उसके शरीर की किस प्रकार कल्पना करते हैं कि वह शरीर वाला है। जो व्यक्ति शरीर की भांति आत्मा को भिन्न भिन्न मानते तथा जितने शरीर हैं उतनी ही आत्माएं मानते हैं, वे आत्मा को समझ ही वहीं पाए जिससे उनको ज्ञानी नहीं कहा जा सकता।
आत्मा का स्वरूप सभी शरीरों में एक ही है। नाविभक्तम विभक्तम च न हि दुख सुखादि च, न हि सर्वमसर्वम च विद्धि चात्मानमव्ययम। आत्मा न तो विभाग वाला है, न विभाग रहित है और न सुख दुख आदि वाला ही है, न यह सर्व है और न असर्व है। और आत्मा को तू नाश रहित जान, आत्मा शक्ति रूप है। यह कोई वस्तु नहीं है जिसका विभाग किया जा सके, जिसका कोई आकार ही नहीं, निराकार है, उसका विभाग कैसे किया जा सकता है और जिसके विभाग नहीं हो सकते उसको विभाग रहित भी नहीं कहा जा सकता। इसी प्रकार सुख दुख मन के ही धर्म है, आत्मा के नहीं। यह सर्वरूप भी नहीं है, इनसे परे है तथा असर्व भी इसे नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सभी रूप इसी के हैं। तू इस आत्मा को नाश रहित जान। ना हम कर्ता न भोक्ता च न मे कर्म पुराधुना, न मे देहो विदेहो व निर्ममेति ममेति किम। मैं कर्ता नहीं हूं और भोक्ता भी नहीं हूं, मेरे पूर्व और वर्तमान के कर्म भी नहीं है, मेरा शरीर नहीं है अथवा बिना शरीर के भी नहीं हूं। मैं ममता से रहित और ममता वाला कैसे हो सकता हूं? आत्मा कर्मों का कर्ता नहीं है, इसलिए वह कर्म फलों का भोक्ता भी नहीं है। आत्मा के कोई पूर्वकृत कर्म भी नहीं है जिसका फल इस जीवन में भोगना पड़े, ना इस जीवन में ही कोई कर्म है। कर्मों का कारण मन एवं अहंकार है, आत्मा नहीं। आत्मा का अपना कोई शरीर नहीं है, वह अशरीरी एवं निराकार है तथा यह सारी सृष्टि ही उसका शरीर है, जिससे वह शरीर रहित भी नहीं है। इसलिए दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं आत्मा होने से ये सभी गुण मेरे में हैं, फिर मैं ममता सहित और ममता रहित कैसे हो सकता हूं? अर्थात ये दोनों ही भाव मेरे में विद्यमान नहीं हैं, क्योंकि मैं जीवन मुक्त हूं तथा परमानंद में स्थित हूं। न मे रागादिको दोषो दुखम देहादिकम न मे आत्मानं विद्धि मामेकम विशालम गगनोपमम। ये रागादिक दोष मेरे नहीं हैं, शरीर के दुख आदि भी मेरे नहीं हैं। मुझे एक ही आत्मरूप एवं विशाल आकाश के समान तू जान। दत्तात्रेय जी शिष्य को कहते हैं कि मैं आत्मा होने से ये रागादि दोष मेरे नहीं हैं तथा शरीर के दुख आदि भी मेरे नहीं हैं। ये मन के धर्म है, आत्मा के नहीं। मैं आत्मरूप होने से एक ही आकाश तुल्य विशाल एवं व्यापक हूं, ऐसा तू जान। सखे मनः किम बहुजल्पितेन सखे मनः सर्वमिदं वितर्व्यम यत् सारभूतं कथितं मया ते त्वमेव तत्त्वं गगनोपमोपि। हे सखे मन, बहुत कहने से क्या प्रयोजन है? है सखे मन, यह संपूर्ण जगत तर्क करने योग्य है। जो सारभूत था उसे मैंने तुझे कह दिया कि तू ही एक तत्व ब्रह्म है, जो आकाश के समान निर्लेप, असंग व व्यापक है। इस सूत्र में दत्तात्रेय जी अपने मन को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे सखे मन, यह संसार अज्ञान मात्र है जिसमें तर्क ही तर्क है, कोई समाधान अज्ञान में संभव ही नहीं है। ज्ञान प्राप्ति के बाद मुझे सृष्टि का जो सारभूत सत्य था वह ज्ञात हुआ जो मैंने तुझे कह दिया, और अधिक कहने से कोई प्रयोजन नहीं है। सार रूप में एक ही सत्य है कि तू भी उस आत्मा से भिन्न नहीं है, बल्कि उसी के समान आकाशवत निर्लेप, असंग एवं व्यापक है। अपने को इससे अलग मानने के कारण ही तेरे में विकार उत्पन्न हुए हैं, जिससे तू संसारी की भांति तर्क वितर्क में समाधान खोजता है, जबकि तेरा सत्य स्वरूप उस ब्रह्म से भिन्न नहीं है, ऐसा निश्चित जान। येन केनापि भावेन यत्र कुत्र मृता अपि योगिनस्तत्र लीयन्ते घटाकाशमिवांबरे। जी। जिस किसी भी भाव से योगी ज्ञानी का जहां कहीं भी मरण होता है, वह वहीं ब्रह्म में उसी प्रकार लीन हो जाता है जैसे घटाकाश महाकाश में लीन होता है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि ज्ञानी किसी भी कारण से, किसी भी स्थान पर एवं किसी भी समय अथवा भाव से मृत्यु को प्राप्त हो, वह ब्रह्म में उसी प्रकार विलीन हो जाता है जैसे घड़े के फूटने पर उसका भीतर का आकाश बाहर के महाकाश में विलीन हो जाता है। भिन्नता की जो झूठी प्रतीति शरीर, मन आदि के कारण भी वह समाप्त हो जाती है। तीर्थे चांत्यज गेहे व नष्ट स्मृतिर्पित्यजन समकाले तनु मुक्तः कैवल्य व्यापको भवेत्। ज्ञानवान पुरुष जीवन मुक्त तीर्थ में अथवा चांडाल के घर में बेहोश हुआ भी समकाल में शरीर को त्याग कर भी मुक्त हुआ व्यापक ब्रह्म रूप हो जाता है। अज्ञानी पुरुष मृत्यु के बाद अपने कर्मों के अनुसार विभिन्न लोकों में जाते हैं तथा वहां कर्म फल भोग के बाद पुनः जन्म लेते हैं। इनके लिए कहा गया है कि तीर्थों में, उत्तरायण में तथा प्रारब्ध भोग की समाप्ति पर मृत्यु होने पर उसकी सद्गति होती है, किंतु ज्ञानी जीवन मुक्त के लिए ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं है। वह काशी में मरे अथवा मगहर में, तीर्थ में मरे अथवा चांडाल के घर में, सचेत हुआ मरे अथवा अचेत, उत्तरायण में शरीर त्याग करे अथवा दक्षिणायन में, दिन में मरे अथवा रात्रि में, वह शरीर त्याग के बाद व्यापक ब्रह्म रूप ही हो जाता है। अन्य किसी लोक में नहीं जाता, उसका फिर जन्म भी नहीं होता। धर्मार्थ काम मोक्षांश्च द्विपदादि चराचरम मन्यन्ते योगिनः सर्वं मरीचि जल सन्निभम। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष तथा द्विपद आदि जितने स्थावर एवं जंगम जीव हैं, ज्ञानी लोग इन्हें मृग तृष्णा के जल के समान मानते हैं। ज्ञानी की दृष्टि में एक ब्रह्म ही सत्य तत्व है, अन्य सभी मिथ्या एवं भ्रांति स्वरूप है, जिनको प्राप्त करके मनुष्य को कभी भी परम सुख नहीं मिल सकता। इसी संदर्भ में दत्तात्रेय जी कहते हैं कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की साधना अज्ञानियों के लिए है, ज्ञानी इनको मिथ्या मानता है। इसी प्रकार संसार में जितने भी वृक्षादि स्थावर पदार्थ हैं तथा अन्य जीव एवं मनुष्य सभी मृग तृष्णा में जल की भांति मिथ्या ही है।
सृष्टि का एकमात्र वास्तविक स्वरूप तो ब्रह्म ही है, जिसमें ये मिथ्या भासते हैं। इन्हें सत्य नहीं कहा जा सकता। अतीतानागतन कर्म वर्तमानम तथैव च। न करोमि न भुंजामि इति में निश्चलामति। भूत, भविष्यत तथा वर्तमान कर्मों को भी मैं नहीं कहता हूं, न इनके फलों को ही भोगता हूं। इस प्रकार मेरी स्थिर बुद्धि है। दत्तात्रेय जी ध्यान को उपलब्ध हो गए। वे संसार में जीवन मुक्त होकर विचर रहे हैं। ज्ञान प्राप्ति के बाद मनुष्य के समस्त पूर्व जन्म के संचित कर्मों का क्षय हो जाता है, जिससे उनका पुनर्जन्म नहीं होता तथा वर्तमान के उनके कर्म निष्काम कर्म हो जाते हैं, वे अकर्म को उपलब्ध हो जाते हैं, जिससे वे कर्मफल भोग से मुक्त हो जाते हैं तथा पुनर्जन्म न होने से उनके भविष्य के कर्म भी नहीं होते। दत्तात्रेय जी जीवन मुक्त हो जाने से ही कहते हैं कि अब सभी प्रकार के कर्म एवं कर्मफलों से मेरा कोई संबंध नहीं रहा। मैं स्थिर बुद्धि हूं। जीवन मुक्त ही स्थिर बुद्धि वाला होता है। शून्यागारे स्तिष्ठन्नेख चरति ही समरसपूत नग्नस्त्यक्त्वा गर्वम सुखमवधूतः विन्दति केवल मात्मनि सर्वम। शून्य मंदिर में समता रूपी रस से पवित्र हुआ अवधूत संन्यासी अकेला ही सुखपूर्वक रहता है। अहंकार का त्याग करके नग्न ही विचरण करता है तथा केवल आत्मा में ही सबको जानता है। दत्तात्रेय जी कहते हैं कि जिसे ज्ञान प्राप्त हो गया है, ऐसा अवधूत सर्वत्र आत्मा को ही समान रूप से देखता हुआ शून्य मंदिर में अकेला ही सुखपूर्वक रहता है। उसका इस मिथ्या जगत प्रपंच से कोई संबंध नहीं रहता ना वह उससे प्रभावित ही होता है। उसकी समस्त वासनाएं समाप्त हो जाती हैं। आसक्ति का त्याग कर देता है, जिससे वह शून्य रूप हो जाता है, अर्थात उसका चित्त इनसे शून्य हो जाता है। वह किसी से संग नहीं करता हुआ भी सुखपूर्वक अहंकार का त्याग कर नग्न ही विचरण करता है तथा समस्त जगत प्रपंच को आत्मा में ही कल्पित देखता है। त्रितयतुरीयम नहीं नहीं यत्र विन्दति केवलमात्मनि तत्र धर्माधर्मो नहीं नहीं यत्र बद्धो मुक्तः कथमिह तत्र। जहां तुरीय आदि तीनों अवस्थाएं नहीं हैं, वहां केवल आत्मा को ही जानता है। जहां धर्म और अधर्म भी नहीं है, वहां बद्ध और मुक्त का व्यवहार भी कैसे हो सकता है। जीवन मुक्त अवस्था में ध्यानी केवल आत्मा को ही जानता है, अन्य सभी भ्रांतियां मिट जाती हैं। वह मन से ही मुक्त हो जाता है, जिससे उसकी जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति एवं तुरीय अवस्थाएं भी नहीं रहती। जीवन मुक्त पुरुष धर्म एवं अधर्म से भी पार हो जाता है, जो केवल मन की वृत्तियां हैं।
आत्मज्ञानी इन दोनों से ही मुक्त होकर केवल आत्मा में ही स्थित हो जाता है, इसलिए बंधन और मुक्ति का भाव भी उसमें नहीं होता। वह सदा एकरस एवं शांत हो जाता है। यही अद्वैत की स्थिति है। विन्दति विन्दति नहीं नहीं मंत्रम, छंदो लक्षणम नहीं नहीं तंत्रम, समरसमग्नो भावित पूत, प्रजापति एतत् परम वधूत। चित्त से शुद्ध हुआ आत्मरस में मग्न अवधूत किसी मंत्र को नहीं जानता है, न किसी छंद के रूप व तंत्र को ही जानता है। यह केवल परब्रह्म का ही कथन करता है। ये मंत्र, छंद, तंत्र आदि साधनाएं ज्ञान प्राप्ति के लिए ही जाती हैं, किंतु दत्तात्रेय जी कहते हैं कि जिसका चित्त शुद्ध हो गया है, जो आत्मरस में मग्न है, जो जीवन मुक्त हो चुका है, वह अवधूत केवल परब्रह्म को ही जानता है तथा उसी का कथन करता है। अन्य किसी विधि विधान, क्रियाकर्म से उसका कोई संबंध नहीं रहता है। सर्वशून्यम अशून्यम च सत्यासत्यम न विद्यते, स्वभाव भावतः प्रोक्तम शास्त्र संवित्ति पूर्वकम। शास्त्रों ने ज्ञानपूर्वक कहा है कि यह संपूर्ण जगत शून्य रूप है और ब्रह्म ही अशून्य है। वह स्वभाव से ही भाव रूप है, उसमें सत्य और असत्य भी नहीं है। दत्तात्रेय जी इस सूत्र में कहते हैं कि यह संपूर्ण जगत शून्य स्वरूप है, जिसका कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है। ये ब्रह्म का ही प्रकट रूप है, उसी का विस्तार मात्र है। वह ब्रह्म ही अशून्य है एवं भाव स्वरूप है, जो न सत्य है न असत्य। अभाव से भाव की उत्पत्ति नहीं हो सकती, शून्य से किसी पदार्थ का निर्माण नहीं हो सकता। यह स्थूल विशाल जगत किसी भाव पदार्थ की ही उपज है। यह भाव पदार्थ ही ब्रह्म है, जो अति सूक्ष्म है किंतु शून्य स्वरूप नहीं है। पहला अध्याय समाप्त।